एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट थी, वो छोटे छोटे स्टॉक्स में लगा दिया। टाइटन का शेयर लिया बहुत ही सस्ते रेट पर, चार या पाँच रुपए के आसपास टाइटन का शेयर आज की डेट में तो तीन हज़ार से ऊपर चल रहा है। अगर मैं अपनी स्ट्रेटजी की बात करूँ, कोई सस्ते शेयर मिल जाए दस रुपये का जो हज़ार रुपये पहुँच जाए, एक ही शेयर आप बोल सकते हैं कि पूरी वेल्थ क्रिएट करके आपको दे सकता
स्टार्टिंग की पाँच हज़ार रुपये से, पाँच हज़ार रुपये से पाँच हज़ार करोड़।
है। जो रिटेल इन्वेस्टर सबसे बड़ी गलती करता है वो ये करता है कि Share Market में काम करना ऐसा है जैसे कि आप आग के साथ खेल रहे हैं। तो इसी टाइप की कुछ न्यूज़ आ गई थी कि वो कंपनी अपने स्टाफ को सैलरी भी नहीं दे पा रही। फिर लास्ट में मैंने उसको 75 परसेंट के लॉस पर उसमें से मैं एग्जिट हुआ। मेरी ना हिम्मत टूट चुकी थी। अब दुबई जाने से देखिए मेरा सबसे बड़ा बेनिफिट क्या हुआ कि वहाँ यहाँ से दस गुना सेविंग कर पाता था। अगर वॉल्यूम डबल हो रही है, इसका मतलब है कि उस स्टॉक में लोगों का जो इंटरेस्ट है वो भी डबल हो रहा है। एक ही दिन में वो कंपनी 20 परसेंट अपर सर्किट लगाती थी। सबसे अच्छी स्ट्रेटजी लॉन्ग टर्म के लिए यही रहती है कि अगर हाईएस्ट प्रॉफिट की मैं बात करूँ तो अभी मैं और निफ्टी को मैं यहाँ से डबल के लेवल पर जाता हुआ देख रहा हूँ अगले पाँच से सात साल में। आपको बुल रन से पहले ही ऐसे स्टॉक्स पर नज़र रखनी होती हैं जो क्वालिटी में अच्छी हैं, लेकिन सही प्राइस पर आपको देखने को मिल रही है। जो बहुत बड़े क्रैश होते हैं वो चार पाँच साल में एक आध बार आते हैं। तो आप अगर देखिए चार्ट के ऊपर ये दोनों ईएमए को सेट करेंगे और इसके क्रॉसओवर को अगर आप देखेंगे कि जैसे ही ईएमए क्रॉस करेगी तो वहाँ पर मैं अपना ट्रेड प्लेस कर देता हूँ।
तो आज के पॉडकास्ट में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत है। इस पॉडकास्ट में हमारे साथ हैं जुनैद भाई, जो कि मार्केट में काम कर रहे हैं पिछले पंद्रह साल से और मार्केट का काफ़ी अच्छा खासा इनको एक्सपीरियंस है। मार्केट का 2008 का जो क्रैश था उसके बाद की जो सिचुएशन थी इन्होंने वो भी देखा है और फिर जो अपना 2020 का क्रैश था इन्होंने वो भी देखा है। मार्केट के काफ़ी उतार चढ़ाव देखे हैं, फिर मार्केट में बड़ा एक बुल रन भी देखा है। तो बहुत सारी चीज़ें इन्होंने देखी हैं। तो आज इनका एक्सपीरियंस जानेंगे मार्केट का और जिससे कि मुझे और आप लोगों को बहुत कुछ नया सीखने को मिलेगा। तो भाई एक बार फिर से आपका स्वागत है।
थैंक यू नवजोत जी, सबसे पहले तो आपको थैंक यू बोलना चाहूँगा कि आपने प्लेटफॉर्म दिया मेरी बात रखने के लिए।
तो भाई सबसे पहले तो स्टार्ट करते हैं आपकी जर्नी से, ठीक है। आपकी जर्नी, लाइफ की जर्नी जो है वो स्टार्टिंग से जानेंगे, फिर बात करेंगे आपकी मार्केट की जर्नी के बारे में। तो भाई आपकी जो जर्नी है स्टार्टिंग से थोड़ा शेयर करो, स्कूल टाइम से और आगे तक कैसी कैसी रही।
देखिए, मैं born and brought up Delhi से ही हूँ और मेरे जो फादर थे वो गवर्नमेंट जॉब में थे दिल्ली जल बोर्ड में, और जो मेरी एजुकेशन हुई है वो सारी दिल्ली से ही हुई है। बाई एजुकेशन मैं बीकॉम किया हुआ है दिल्ली यूनिवर्सिटी से, उसके बाद सीएमए किया, सीएमए इंटर में पास आउट हूँ। और जॉब की अगर मैं बात करूँ तो 2007 से मैं जॉब कर रहा हूँ। अकाउंटिंग बैकग्राउंड है मेरा, जैसे मैंने आपको बताया कि बीकॉम किया हुआ है तो अकाउंटिंग की ही मैंने जॉब की। और अगर Share Market की बात करूँ तो Share Market में मेरी एंट्री हुई 2009 में। 2009 में मैंने एक्सिस डायरेक्ट के साथ अपना पहला Demat Account ओपन करवाया और एक ड्रीम था कि Share Market से एक रेगुलर इनकम बने, क्योंकि देखिए मैं जॉब कर रहा था पिछले दो साल से और दो जॉब में आपको पता है स्टार्टिंग में सैलरी कोई ख़ास होती नहीं है।
तो पहली जब आपकी जॉब लगी उस टाइम पे आपकी पहली जॉब में सैलरी क्या थी?
जी देखिए, बहुत कम थी क्योंकि स्टार्टिंग में बहुत कम एज से मैंने अपनी जॉब स्टार्ट कर दी। आप बोल सकते हैं कि बीकॉम जब मैं कर रहा था, जस्ट उसके बाद से मैंने अपनी जॉब स्टार्ट कर दी।
आपकी एज क्या होगी उस टाइम पे जब आपने पहली जॉब स्टार्ट करी?
एटीन, नाइनटीन नाइनटीन के आसपास होगी।
और फिगर बताना चाहोगे आप कुछ उस टाइम पे क्या सैलरी थी स्टार्टिंग में?
स्टार्टिंग में अगर मैं बात करूँ तो देखिए दस बारह हज़ार से मैंने स्टार्टिंग की।
तो भाई उस टाइम पे आपको Stock Market के बारे में पता कैसे चला? क्योंकि आज के टाइम पे भी बहुत सारे ऐसे लोग हैं जिनको आज भी Stock Market के बारे में पता नहीं है, उनको पता नहीं है भाई Share Market क्या होता है। इतना सोशल मीडिया हो गया, सब चीज़ें हो गई, तो 2009 में तो इंटरनेट भी एक तरीके से आया नहीं था, जियो के बाद ही खास करके आया है। तो उस टाइम पे आपको कैसे पता चला कि Share Market नाम की भी कोई चीज़ होती है?
देखिए, Share Market का मुझे पता लगा जब मैंने जॉब की थी तो वहाँ पर मेरे सीनियर अकाउंटेंट थे। तो सीनियर अकाउंटेंट, जो सीनियर अकाउंटेंट थे वो जॉब के साथ साथ वहाँ पर Share Market में भी ट्रेड करते थे ऑफिस से ही। तो उनसे मैंने थोड़ा थोड़ा नॉलेज लेना स्टार्ट किया, उनसे समझना स्टार्ट किया कि Share Market किस तरीके से काम करता है। उसके बाद उन्होंने बताया कि कुछ राकेश झुनझुनवाला की स्टोरी बताई मुझे, हर्षद मेहता की स्टोरी बताई 1992 में किस तरीके से एक बुल रन आया और उसके बाद मार्केट क्रैश हुई। तो ये सारी मैंने स्टोरी पढ़ी राकेश झुनझुनवाला की, हर्षद मेहता की। तो
और उस टाइम पे आपने राकेश झुनझुनवाला सर की क्या स्टोरी पढ़ी, क्या चल रही थी उस टाइम पे?
देखिए, राकेश झुनझुनवाला की जो सबसे फेमस स्टोरी है वही मैंने पढ़ी पढ़ी उसके बारे में, उसके बारे में थोड़ी सी नॉलेज ली कि उन्होंने किस तरीके से टाइटन का शेयर लिया बहुत ही सस्ते रेट पर। 2001 और 2002 के आसपास उन्होंने टाइटन के कुछ शेयर्स लिए थे, शायद चार या पाँच रुपए के आसपास उन्होंने प्राइस पर लिए होंगे। और बाद में आपको पता है कि टाइटन का शेयर आज की डेट में तो तीन हज़ार से ऊपर चल रहा है। तो वो एक थोड़ा सा इंस्पिरेशन मिला मार्केट को लेकर कि किस तरीके से Share Market पूरी लाइफ को चेंज कर सकता है और किस तरीके से एक ही शेयर आप बोल सकते हैं कि पूरी वेल्थ क्रिएट करके आपको दे सकता है।
मतलब पूरी लाइफ चेंज कर सकता है सिर्फ एक शेयर।
बिल्कुल बिल्कुल, एक ही शेयर
और जब मैं आया था मार्केट में तो उस टाइम पे एक स्टोरी थी पाँच हज़ार रुपये वाली। उस टाइम पे चला करता था कि भाई राकेश झुनझुनवाला जी ने स्टार्टिंग की पाँच हज़ार रुपये से, पाँच हज़ार रुपये से पाँच हज़ार करोड़, पाँच हज़ार से पाँच हज़ार करोड़।
पाँच हज़ार रुपये से। बिल्कुल
तो मुझे भी लगता था भाई पाँच हज़ार तो हमारे पास भी है।
पाँच हज़ार, हाँ।
पॉडकास्ट में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप Share Market सीखना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा FREE Share Market कोर्स, जहां पे कि आपको Share Market सीखने को मिलेगा बिल्कुल Basic से Advance तक, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ द कॉस्ट. तो इस कोर्स की डिटेल मिलेगी आपको इस पॉडकास्ट के डिस्क्रिप्शन में। तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन ओपन करो, कोर्स की डिटेल्स को रीड करो और कोर्स को ज्वाइन करो। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो Share Market से जुड़ी हुई लेटेस्ट न्यूज़, इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहती हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो अभी के अभी लिंक के ऊपर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो। और मेरे नाम से बहुत सारे fake Telegram channel, Instagram account और अदर सोशल मीडिया अकाउंट्स बने हुए हैं जिनसे आपको बच के रहना है। बचने के लिए स्कैम अलर्ट मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है।
हाँ, कि इस तरीके से स्टार्ट किया जा सकता है। और दूसरा, अगर राकेश झुनझुनवाला की बात करेंगे तो जैसे मैंने आपको बताया कि मेरा ना अकाउंटिंग बैकग्राउंड है और राकेश झुनझुनवाला भी सीए थे, चार्टर्ड अकाउंटेंट।
हम्म। हम्म। हम्म, तो रिलेटेबिलिटी और बढ़ गई।
तो वो थोड़ा सा हाँ अपने आप को मैं रिलेट कर पाया कि किस तरीके से अकाउंटिंग बैकग्राउंड का एक इंसान जिसको अकाउंटिंग की अच्छी नॉलेज है, तो वो अगर Share Market में भी डीपली नॉलेज ले ले तो किस तरीके से वो अपनी वेल्थ को क्रिएट कर सकता है।
अब देखिए टाइटन की अगर बात करेंगे तो जितना उन्होंने इन्वेस्ट किया था 2002 2003 में, उससे ज़्यादा आई थिंक उससे कई गुना ज़्यादा उनको ईयरली आज की डेट में डिविडेंड मिल जाता है। तो इस तरीके से आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि Share Market में अगर आप सही स्टॉक को सिलेक्ट कर लेते हैं सही टाइम पर, तो किस तरीके से वो एक वेल्थ क्रिएट करता है और रेगुलर इनकम भी आपको जनरेट करके देता है। ईयरली बेसिस पर भी अगर आप देखेंगे तो किस तरीके से आपको रेगुलर इनकम वहाँ से जनरेट हो सकती है। तो ये एक पूरा इंस्पिरेशन था राकेश झुनझुनवाला और हर्षद मेहता के स्टोरी से मैंने लिया और अपनी ट्रेडिंग जर्नी को स्टार्ट किया।
तो ये भाई जब आपको अपने सीनियर से पता चला कि Share Market नाम की भी कोई चीज़ होती है, उस टाइम पे आपने जो स्टार्टिंग की वो स्टार्टिंग कैसे की, कितने पैसे से की, क्या उम्मीद थी उस टाइम पे, कोई बहुत बड़े पैसे छापने की उम्मीद थी या ये था कि यार चलो दस बारह हज़ार की अपनी सैलरी है, कुछ दो चार पाँच हज़ार साथ में और निकल जाए तो अपनी इनकम थोड़ी बढ़ जाएगी, ये था या ये था कि भाई बहुत मोटे पैसे कमाने हैं?
नहीं देखिए, जब स्टार्ट किया था तो बहुत ज़्यादा कोई बड़े मेरे वो नहीं था कि इंस्पिरे कोई बहुत बड़ा मैंने अपना गोल सेट नहीं किया था। 2007 में मैंने आपको बताया कि मैंने जॉब स्टार्ट की थी और 2009 में मैंने अपना फर्स्ट Demat Account ओपन किया था। तो दो साल में मेरी कुछ सेविंग्स थी एक लाख रुपए के आसपास की। तो यही था कि एक लाख रुपए से इन्वेस्ट स्टार्ट करूँ और जितनी मेरी सैलरी है उतना मैं इन्वेस्टिंग के थ्रू एक पार्ट टाइम इनकम जनरेट कर पाऊँ। तो यही एक इंस्पिरेशन था और इसी से मैंने स्टार्ट किया। बहुत ज़्यादा कोई बड़ा गोल नहीं था और स्टार्टिंग में मैंने एक लाख रुपए से ही इन्वेस्ट किया।
अच्छा, और जब आपने स्टार्टिंग की एक लाख रुपए से, तो उस टाइम पे आपके पहले एक लाख रुपए का क्या हुआ मार्केट में? आपने उसको कितने शेयर्स में लगाया, कैसे डिवाइड करके लगाया?
देखिए, स्टार्टिंग के जो एक लाख रुपए मैंने इन्वेस्ट किए, वो जो एक जनरल रिटेल इन्वेस्टर की मेंटेलिटी होती है, उसी मेंटेलिटी के साथ मैंने इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया और मैं ऐसे शेयर्स को सिलेक्ट करता था जो अपने टॉप से बहुत ज़्यादा डाउन हो चुके हैं।
हम्म। हम्म। हम्म।
देखिए, आज भी अगर आप देखेंगे तो बहुत सारे रिटेल इन्वेस्टर ऐसे हैं जो ऐसे स्टॉक्स को सिलेक्ट करना पसंद करते हैं। मान लीजिए कोई शेयर पाँच सौ रुपये पर है और वो गिर के दो सौ रुपये आ गया, तो एक रिटेल इन्वेस्टर ये सोचता है कि पाँच सौ से मतलब पाँच सौ का शेयर हमें दो सौ में मिल रहा है, लेकिन वो उसके फंडामेंटल्स को देखता नहीं है।
वो ये नहीं समझने का प्रयास करता कि ये 500 से 200 गिरा क्यों है।
हाँ, वो रीज़न जानने की कोशिश नहीं करता, वो सिर्फ ये देखता है कि ये एक टाइम पर पाँच सौ रुपये था और अब आपको दो सौ रुपये में मिल रहा है।
भाई ये भी एक माइंडसेट होता है ना, एक शेयर है, समझ लो वो चलना स्टार्ट हुआ सौ रुपये से, पहुंच गया हज़ार रुपये। लोग कहते हैं भाई सौ का हज़ार हो गया और कितना बढ़ेगा, ठीक है। और अगर एक शेयर है वो हज़ार रुपये से गिरना स्टार्ट हुआ, गिर के वो दस रुपये आ गया, बोलते हैं यार हज़ार से दस हो गया और कितना जाएगा। तो भाई ये भी तो समझो नाइन्टी नाइन परसेंट साफ भी तो हो गया, क्यों हुआ ये तो भी समझने का प्रयास करो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, यही समझने वाली बात है मार्केट में कि जो शेयर अगर सौ से दस रुपये हज़ार रुपये से अगर दस रुपये पर आ रहा है तो वो दस रुपये से एक रुपये भी जा सकता है। अब मान लीजिए आपने दस रुपये पे उसमें इन्वेस्ट किया, तो अगर दस रुपये से वो दो तीन रुपये पर आ गया तो इसका मतलब है कि आपकी एट्टी परसेंट जो इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो तो वाइप ऑफ होगी ना मार्केट से। तो ये थोड़ा सा समझने वाली बात होती है। और मैंने जो स्टार्टिंग में एक लाख रुपए लगाए वो भी इसी मेंटेलिटी से लगाए। तो मैंने भी जो अपना एक लाख रुपए की इन्वेस्टमेंट थी वो छोटे छोटे स्टॉक्स में लगा दिया, यही सोच कर कि सौ रुपये का शेयर मुझे बीस रुपये में मिल रहा है।
हम्म। हम्म।
उसमें मैंने इन्वेस्ट कर दिया। लेकिन देखिए होता क्या है, जब भी आप स्टार्ट करते हैं ना स्टॉक मार्केट को, तो थोड़ा इनिशियल आपको लक साथ देता है।
हम्म।
तो जो मैंने एक लाख रुपए इन्वेस्ट किए थे वो बढ़कर कुछ चालीस पचास हज़ार रुपये मुझे उसमें प्रॉफिट हो गया।
हम्म।
और ऐसे ही हाँ, एक लाख रुपए के डेढ़ लाख रुपए बन गए।
आपके एक लाख के डेढ़ लाख रुपए बन गए। और ये भाई कितने टाइम में हुआ होगा?
ये हुआ दो महीने के आसपास।
तो आप सोच रहे होगे यार पच्चीस हज़ार रुपये महीने के बनने हैं एवरेज, तो ये तो सैलरी से भी डबल है, ये तो इससे बढ़िया तो कोई काम ही नहीं है दुनिया में।
बिल्कुल बिल्कुल। जी, तो मेरी सैलरी दस बारह हज़ार थी और मुझे दो महीने में पचास हज़ार का प्रॉफिट हो गया। तो मैंने सोचा कि प्रॉफिट से सैलरी से डबल तो प्रॉफिट यहाँ पर हो रहा है। तो उसी मेंटेलिटी के साथ फिर मैंने डेढ़ लाख भी इन्वेस्ट किए। बाद में उस लक ने काम नहीं करा और जो मैंने शेयर्स ख़रीदे थे वो क्रैश हो गए। मतलब सेवेंटी एट्टी परसेंट तक मेरे जो शेयर्स थे वो डाउन हो गए और जो मेरे डेढ़ लाख रुपए थे वो बचकर तीस चालीस हज़ार रुपये बचे।
हम्म।
तो ये आ, मैंने स्टार्टिंग में
तो फिर उस टाइम पे मतलब आपको एक सेटबैक लगा कि यार डेढ़ लाख लगाए थे, क्योंकि एक के डेढ़ तो हो ही गए थे, ठीक है, डेढ़ के जब वापस से आपके तीस चालीस हज़ार बचे तो उस टाइम पे दिमाग में क्या चल रहा था?
हम्म जी। देखिए, आप समझ सकते हैं जो पर्सन दस बारह हज़ार रुपये की जॉब कर रहा है उसके अगर डेढ़ लाख रुपए घटकर चालीस हज़ार रुपये पर आ जाएं तो उसके ऊपर क्या बीतेगी वो सिर्फ वही इंसान समझ सकता है। <laughs> तो उस टाइम पर यही था कि जो शेयर्स मैंने ख़रीद रखे थे उनको देखिए मेरी कंडीशन ऐसी हो गई थी उनको सेल भी नहीं कर सकता था, क्योंकि इतने बड़े लॉस के साथ उसमें एग्ज़िट करना वो थोड़ा सा खजूर में अटका, बिल्कुल मैं बिल्कुल खजूर पर अटक गया जैसी मेरी सिचुएशन हो गई थी।
वो एक कहावत होती है ना कि आसमान से गिरा खजूर में अटका।
<laughs> और उसमें से मैं एग्ज़िट भी नहीं कर पा रहा था। तो कुछ टाइम के लिए मैंने उनको होल्ड किया और इसी बीच मेरे कुछ तीन चार महीने निकल गए, चार पाँच महीने निकल गए। उसमें जो सैलरी आती थी उसकी भी मैंने अपनी सेविंग्स करी, उसमें दोबारा से कुछ मैंने अपना फ़ंड इकट्ठा किया और उसके चार पाँच महीने में वो जो मेरे शेयर्स थे जो सेवेंटी एट्टी परसेंट तक गिर गए थे वो भी वहाँ से थोड़े से रिकवर हो गए। तो फिर मैंने धीरे धीरे जो कंपनी के फंडामेंटल्स थे उनको जानने की कोशिश करी, उसके ऊपर थोड़ा सा काम किया कि किस तरीके से किसी भी स्टॉक को जब ख़रीदते हैं तो वहाँ पर उसमें क्या क्या चीज़ें देखनी होती हैं। तो
और पहले जो आप कर रहे थे वो तुक्काबाजी कर रहे थे,
वो बिल्कुल प्योर तुक्काबाजी थी। एक आप बोल सकते हैं कि एक सट्टा टाइप में खेल रहा था कि जो शेयर गिर गया उसको ख़रीद लो सस्ते में।
वो घोड़े पे पैसा लगाने वाली बात होगी ना कि भाई घोड़े भाग रहे हैं तो ज़्यादा भाग रहा दिख रहा है उस पर पैसे लगा दो, क्यों भाग रहा है वो पता नहीं।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, क्यों भाग रहा है, कहाँ तक जाएगा वो कुछ नहीं पता, सिर्फ ये है कि भाग रहे हैं तो अपने मर्जी से किसी पे भी।
पहले एक बार भाग रहा है, जब आपने पैसा लगाया तब घोड़े की टांग टूट गई।
बिल्कुल बिल्कुल, या घोड़ा दिखने में अच्छा लग रहा है बस उस पर पैसा लगा दिया, उसका ये नहीं पता कि उसकी क्या कैपेबिलिटी है, क्या रेस है उसका।
हाँ।
तो इसी तरीके से मैं शेयर्स को भी सिलेक्ट कर रहा था और इसमें मैंने अपना इनिशियल जो डेढ़ लाख का प्रॉफिट किया था, पचास हज़ार का प्रॉफिट और एक लाख रुपए अपना जो कैपिटल था वो मैंने लॉस कर दिया। लेकिन फिर चार पाँच महीने में वो रिकवर किए, कुछ शेयर्स मैंने उसमें से निकाल दिए जो फंडामेंटली बहुत ज़्यादा वीक थे, वो मैंने उसको निकाल दिया, उसको एक तरीके से आप बोल सकते हैं फ़िल्टर मैंने कर दिया।
तो उसमें से कुछ शेयर्स मैंने अपने पास रखे, कुछ को सेल आउट कर दिया और चार पाँच महीने में जो सेविंग्स थी फिर उसको दोबारा से नए तरीके से मैंने मार्केट में इन्वेस्ट करना स्टार्ट किया।
और पहली चीज़ तो भाई ये बताओ कि उस टाइम पे बड़े शेयर भी होते थे, छोटे भी होते थे।
जी जी।
छोटे स्टॉक्स को बता दें हमारे व्यूअर्स के लिए, पेनी स्टॉक्स बोलते हैं, जो बहुत सस्ते रहते हैं, पाँच रुपये, दस, पंद्रह, बीस रुपये वाले। एक होते हैं आपके बड़े वाले शेयर, ठीक है। वैसे शेयर का लेना देना प्राइस से नहीं होता, वैल्यूएशन से, फंडामेंटल से, बहुत चीज़ों से होता है। बट एक जनरल ये है कि जो बढ़िया क्वालिटी का शेयर है वो बहुत सस्ते प्राइस पे नहीं होता, जनरली उसका जो प्राइस है वो महंगा ही होता है। तो भाई जैसे कि आपने बताया कि आपने अपनी जो जर्नी स्टार्ट की वो पेनी स्टॉक्स से की। पेनी स्टॉक्स हमारे व्यूअर्स को बता दें कि ऐसे शेयर होते हैं जो कि पाँच दस रुपये वाले बहुत सस्ते शेयर होते हैं, ठीक है। और जो बड़े शेयर होते हैं, जो मतलब क्वालिटी कंपनीज होती हैं, उनके शेयर जनरली महंगे होते हैं, थोड़े सौ दो सौ रुपये का तो एटलीस्ट स्टॉक हो गई, ठीक है, नहीं तो पचास रुपये से कम तो नहीं ही होगा, ठीक है। तो आपने वो बड़े शेयर जो हैं पाँच सौ हज़ार वाले, उनको छोड़ के पाँच दस रुपये वाले स्टॉक आप क्यों लेते थे? क्या माइंडसेट था उसके पीछे?
देखिए, उस टाइम पर माइंडसेट यही था जो एक रिटेल कॉमन रिटेल इन्वेस्टर का माइंडसेट रहता है कि जो पाँच रुपये दस रुपये में मिल रहा है वो सस्ता शेयर है। और जैसे आपने बताया कि जो बड़े ब्लू चिप कंपनीज रहती हैं वो हमेशा आपको सस्ते वो कम प्राइस पे नहीं मिलती, वो पाँच सौ रुपये हज़ार रुपये के आसपास देखने। लेकिन देखिए जो स्टॉक की वैल्यूएशन रहती है वो प्राइस पर डिपेंड नहीं करती है, उसके पीछे के बहुत सारे फैक्टर रहते हैं, जैसे कि पी रेशो देखना होता है।
हाँ, कॉमन जो मतलब इन्वेस्टर है या ट्रेडर है, उसके माइंड में क्या रहता है कि भाई सस्ता मतलब प्राइस से सस्ता, ठीक है।
यस।
मुझे भी स्टार्टिंग में यही लगता था, फिर पता चला कि भाई जो सस्ता है वो वैल्यूएशन से सस्ता है। ये हो सकता है कि एक पाँच हज़ार रुपये का शेयर है, वो उस शेयर से सस्ता हो जो पाँच रुपये का, पाँच रुपये वाला शेयर महंगा हो सकता है और पाँच हज़ार वाला सस्ता हो सकता है। अब ये बात मैंने बोली, हमारे व्यूअर्स सोच रहे हो भाई कैसी बात कर रहे हो, पाँच हज़ार वाला शेयर सस्ता है, पाँच रुपये वाला महंगा, बट वैल्यूएशन की अगर बात करें तो वो उसका वैल्यूएशन का फैक्टर रहता है, है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। जो रिटेल इन्वेस्टर का माइंडसेट है ना, देखिए वो जो मेरा आज से दस साल पहले था, वो आजकल जो नए नए इन्वेस्टर एंट्री कर रहे हैं मार्केट में, उनका भी इसी माइंडसेट के साथ वो आते हैं। क्योंकि देखिए मेरे बहुत सारे इन्वेस्टर्स के साथ बात होती है जो अभी अपनी जर्नी स्टार्ट करें Stock Market की, तो जब मेरी उनसे बात होती है तो उनसे यही समझ में आता है कि देखिए इनका जो माइंडसेट है वो ये जो मेरा आज से दस बारह साल पहले था, यानी कि जो कंपनी की वैल्यूएशन निकाली जाती है, पी रेशो निकाला जाता है, प्राइस टू बुक वैल्यू निकाली जाती है, ये बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जिससे हमें पता लगता है कि कोई शेयर सस्ता है या महंगा है। जैसे आपने बताया कि कोई ब्लू चिप कंपनी जिसका प्राइस अभी हज़ार या पंद्रह सौ चल रहा है, वो दस बारह रुपये पर जो पेनी शेयर है उससे सस्ता हो सकता है।
पॉडकास्ट में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप शेयर मार्केट सीखना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा फ्री शेयर मार्केट कोर्स, जहां पे कि आपको शेयर मार्केट सीखने को मिलेगा बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ द कॉस्ट. तो इस कोर्स की डिटेल मिलेगी आपको इस पॉडकास्ट के डिस्क्रिप्शन में, तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन ओपन करो, कोर्स की डिटेल्स को रीड करो और कोर्स को ज्वाइन करो। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो शेयर मार्केट से जुड़ी हुई लेटेस्ट न्यूज़, इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहती हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो अभी के अभी लिंक के ऊपर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लो।
लेकिन ये आप किस तरीके से पता लगा पाएंगे? ये आप पता लगा पाएंगे जब आप उसके फंडामेंटल एनालिसिस करेंगे, यानी कि उस कंपनी की वैल्यूएशन निकालेंगे। अब वैल्यूएशन निकालने के, जैसे मैंने आपको बताया कि पी रेशियो के थ्रू आप निकाल सकते हैं, प्राइस टू बुक वैल्यू के थ्रू आप निकाल सकते हैं, या कंपनी के प्रॉफिट देख सकते हैं। तो इस तरीके से आपको पता लगता है कि ये कंपनी का मार्केट शेयर अभी मार्केट में कितना है और किस तरीके से ये ग्रो कर रही है। यानी कि आज का जो मान लीजिए किसी कंपनी का प्राइस हज़ार रुपये है, लेकिन अगर वो अच्छे पेस से ग्रो कर रही है तो आज का जो हज़ार रुपये का प्राइस है वो हो सकता है कि दो साल बाद सस्ता हो जाए। क्यों हो जाए? क्योंकि अगर वो लगातार प्रॉफिट इंक्रीज़ कर रही है, सेल्स इंक्रीज़ कर रही है, तो आने वाले दो से तीन साल में हज़ार रुपये का जो प्राइस है वो आपको दो हज़ार या पच्चीस सौ के लेवल पे भी जाता हुआ दिखाई दे सकता है। तो ऐसा है जो आज आपको महंगा दिखाई दे रहा है वो दो साल बाद सस्ता रहेगा। फिर आप दो साल बाद सोचेंगे कि काश मैंने ये कंपनी हज़ार रुपये पर ख़रीद ली होती तो आज मैं पच्चीस सौ रुपये, लगभग टू फिफ्टी परसेंट का मुझे प्रॉफिट हुआ होता।
और भाई ये भी माइंडसेट रहता था कि एक रुपये का शेयर है, अगर मैं लेता हूँ तो एक लाख क्वांटिटी आ जाएगी, और मैं अगर ले रहा हूँ समझ लो हज़ार रुपये का शेयर तो सिर्फ सौ शेयर आएंगे। और हमारा क्वांटिटी वाला माइंडसेट तो हमेशा रहता है। हम कहते हैं किसी को बताएंगे मेरे पास शेयर है फलानी कंपनी, कितने शेयर हैं, सौ शेयर हैं, और एक बता रहे हैं एक लाख शेयर हैं। मतलब ऐसा एक मज़ा आता है कि भाई एक लाख शेयर हैं।
एक लाख शेयर। <laughs> जी बिल्कुल, जब मैंने स्टार्ट किया था तो देखिए मैं भी क्वांटिटी के ऊपर जाता था, क्योंकि मैंने एक लाख रुपए से स्टार्ट किया तो मैं ये सोचता था कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वांटिटी मेरे Demat Account में कैसे आ जाएंगी।
हम्म।
अब अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी लेनी है तो आपको कहीं ना कहीं वो पेनी शेयर्स में ही जाना होगा। और पेनी शेयर्स में भी देखिए बिना क्वालिटी के अगर आप पेनी शेयर्स को ख़रीदते हैं तो क्वांटिटी तो आपके पास आ जाएगी, लेकिन क्योंकि Demat Account में सारा कचरा भर जाएगा, आपके क्वालिटी नहीं होगी, तो वो क्वांटिटी का फ़ायदा नहीं है फिर। क्योंकि अगर वो दस रुपये का शेयर पाँच रुपये हो गया, इसका मतलब है कि आपने जो एक लाख रुपये इन्वेस्ट किए थे, भले ही आपने दस कंपनी में इन्वेस्ट किए थे, तो वो आपके एक लाख रुपए पचास हज़ार रुपये बचेंगे, तो उसका क्या फ़ायदा हुआ। इससे अच्छा एक लाख रुपए आप किसी अच्छी कंपनी में इन्वेस्ट कीजिए, अगर वो अच्छे पेस से ग्रो करेगी तो शेयर मार्केट तो उस कंपनी का प्राइस भी आपको बढ़ता हुआ दिखाई देगा और वो एक लाख रुपए आपके दो लाख रुपए भी हो सकते हैं। तो आप सबसे पहला ये समझना है हमें कि अगर आप पेनी शेयर खरीद रहे हैं तो पेनी शेयर्स में भी कुछ आपके चेक पॉइंट होते हैं, उनको चेक करने के बाद ही आप उसमें इन्वेस्ट कीजिए।
हम्म। हम्म। और ना एक भाई इसमें माइंडसेट और भी होता है ना, और भाई आजकल तो मार्केट में पचास हज़ार एक लाख रुपए के भी शेयर हैं, ठीक है।
हम्म।
लोग सोचते हैं अरे पचास हज़ार का एक लाख का शेयर ये और कितना चला जाएगा, पर वो लोग ये नहीं समझते कि ये पचास हज़ार एक लाख मार्केट इसको वैल्यू दे क्यों रहा है, उसमें कुछ क्वालिटी होगी तभी दे रहा है ना।
बिल्कुल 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 बिल्कुल। मैं एक इंटरेस्टिंग स्टोरी आपके साथ शेयर करता हूँ कि मेरा एक फ्रेंड था, तो उनके पास कुछ कैपिटल थी, उन्होंने मुझसे बोला कि Share Market में इन्वेस्ट करना चाहते हैं। तो मैंने उन्हें कुछ पाँच दस शेयर्स जो अच्छे अच्छे कंपनी हैं उनके शेयर्स बताए। तो कहने लगे यार ये तो दो दो हज़ार तीन तीन हज़ार पर चल रहे हैं, पाँच पाँच हज़ार के शेयर्स हैं, ये मतलब आगे और कितना बढ़ सकते हैं। तो मतलब उनका भी यही था कि कोई सस्ते शेयर मिल जाएं दस रुपये का जो हज़ार रुपये पहुंच जाए, उनकी जो इन्वेस्टमेंट है वो सौ गुना हो जाए।
लेकिन देखिए, जैसे आपने बताया कि कुछ शेयर्स ऐसे हैं जो एक एक लाख रुपए पार कर चुके हैं आज की डेट में। तो अगर पाँच हज़ार पर अगर मैंने उनको वो रिकमेंड किया होता तो उस टाइम पर वो इन्वेस्ट नहीं करते, क्योंकि सोचते कि जो पाँच हज़ार का शेयर है ये इससे ज़्यादा और क्या बढ़ेगा। लेकिन आज वो पाँच हज़ार रुपये का शेयर आपको पता है कि एक लाख रुपए से ऊपर पहुँच चुका है। तो इस तरीके से आपको मार्केट में ना हमेशा क्वालिटी के ऊपर ध्यान देना होता है, ना कि क्वांटिटी के ऊपर।
तो भाई आपकी ये जो बात है इससे मुझे भी एक इंसिडेंट याद आ गया, ठीक है। हाँ तो भाई आपकी ये जो बात है इससे मैं भी रिलेट कर पा रहा हूँ। मुझे भी कोई जानने पहचानने वाला अगर मिलेगा, मुझसे पूछता है कि भाई कहाँ पे पैसा लगाना चाहिए मार्केट में, ठीक है, तो बताता हूँ कि जो बड़ी नामी कंपनीज़ हैं वहाँ पे आप पैसा लगाओ, वहाँ से स्टार्टिंग करो। जो अनडिस्कवर्ड कंपनीज़ हैं, छोटी कंपनीज़ हैं, उस पर बाद में जाओ, पहले बड़ी नामी कंपनीज़ में जाओ। उनका सवाल यही रहता है कि जो बड़ी और नामी कंपनी के शेयर हैं, हज़ार हज़ार दो दो रुपये हज़ार रुपये के शेयर हैं, ये और कितने बढ़ेंगे। तो एक बार ना ऐसा ही कुछ मेरे सामने सवाल आया, तो मैंने उसका बड़ा एक इंटरेस्टिंग आंसर किया। मैंने उनको बताया कि देखो आज एक शेयर है पाँच सौ रुपये का, बड़ी नामी कंपनी का शेयर है, वो शेयर अगर यहाँ से दस गुना हो गया, मैं कहता हूँ सौ गुना भी हो गया, तब भी वो शेयर पाँच सौ का रहेगा। बोल रहे हैं ऐसे कैसे हो सकता है कि शेयर सौ गुना का हो गया, शेयर अभी भी पाँच सौ का है। तो मैंने उनको बताया कि जो बड़ी कंपनीज है ना, ये देती हैं आपका बोनस और स्प्लिट।
जी।
मान लो एक शेयर है आज पाँच सौ रुपये का है, वो बढ़ के चला गया भाई पाँच हज़ार रुपये, तो कंपनी क्या करेगी, उसको स्प्लिट कर देगी, एक शेयर को दस में डिवाइड कर देगी।
स्प्लिट कर दीजिए।
तो जिस बंदे के पास एक शेयर है उसके दस शेयर हो जाएंगे।
दस शेयर हो गए।
तो जब उसके एक के दस शेयर हो गए तो पाँच हज़ार की वैल्यू थोड़ी रहेगी, उस शेयर का जो रेट है वो कम होके हो जाएगा पाँच सौ रुपये और शेयर हो जाएंगे दस।
पाँच सौ रुपये का। दस।
फिर वो शेयर ऊपर बढ़ना स्टार्ट हुआ, बढ़ते बढ़ते वो शेयर चला गया हज़ार रुपये पे, ठीक है। फिर वो कंपनी बोनस दे देगी, एक शेयर पे एक शेयर बोनस दे दिया, वो एक के शेयर हो गए बीस, ठीक है, और रेट उसका कितना है, अभी भी पाँच सौ रुपये है।
हम्म, बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो शेयर जो है बीस गुना हो चुका है, पर रेट कितना है, पाँच सौ रुपये।
पाँच सौ रुपये ही है। बिल्कुल सही बात बोली आपने। बोनस और स्प्लिट जो कंपनीज देती हैं ना, ये जनरली बहुत से लोगों को पता नहीं होता। अब वो यही सोचते हैं कि शेयर अगर महंगा हो गया तो इसका मतलब है कि उसे अब ख़रीदना नहीं है, बल्कि उसके बदले
और मैं मैं एक चीज़ और देखता हूँ कि जो बड़े शेयर है ना, कंपनियाँ क्या करती हैं कि वो उसको ना अपने प्राइस को एक रेंज में मेंटेन करती हैं। एक लेवल के ऊपर शेयर अगर महंगा होता है ना, उसमें क्या है कि लिक्विडिटी कम हो जाती है, लोग उसमें ट्रेडिंग कम करते हैं, जिसकी वजह से क्या होता है कि एंट्री एग्जिट बहुत मुश्किल हो जाता है उसमें।
हम्म। बिल्कुल बिल्कुल।
तो भाई मैंने भी एक चीज़ ना ऑब्जर्व की है कि जो बड़ी कंपनीज है ना, उनका स्टॉक प्राइस आपको जनरली पाँच सौ, हज़ार, दो हज़ार दिखेगा और सालों साल आप उसको देखते रहोगे, बीस साल बाद भी आपको उसका प्राइस वहीं पे मिलेगा। क्योंकि जब प्राइस बढ़ता है तो कंपनियां बोनस या स्प्लिट करके उसको सस्ते पे लाती हैं, क्योंकि जब शेयर बड़ा हो जाता है तो उसमें लिक्विडिटी कम हो जाती है।
देखिए, जब मैंने Stock Market की जर्नी स्टार्ट की थी तो वहाँ पर एक बहुत बड़ी ब्लू चिप कंपनीज है, उनका मुझे याद है कि उस टाइम पर हज़ार रुपये के आसपास का उसका प्राइस था और उस टाइम पर मैं उसको ख़रीदना चाह रहा था, लेकिन वही मैंने आपको बताया ना कि एक रिटेल इन्वेस्टर की जो मेंटेलिटी रहती है कि हज़ार रुपये पर पहुंच गया, वो मैंने नहीं ख़रीदा शेयर। और आज की डेट में अगर आप देखेंगे ना, उस टाइम पर अगर मैं उसके दस शेयर भी ख़रीद लेता तो आज की डेट में वो करीब मेरे पास सौ शेयर होते उस कंपनी के।
और आज उसका रेट कितना है?
और आज उसका प्राइस है चार हज़ार रुपये के आसपास।
यानी कि स्टॉक स्प्लिट करने के बाद, बोनस शेयर इशू करने के बाद भी उस उसका जो प्राइस है वो चार हज़ार रुपये के लेवल पर पहुंच गया। यानी कि अगर मैंने दस क्वांटिटी भी उसकी खरीदी होती तो दस गुना तो क्वांटिटी बढ़ गई होती और कई गुना प्राइस उसका बढ़ बढ़ चुका होता।
और मतलब टोटल चालीस गुना वो स्टॉक बढ़ गया जो आपको हज़ार रुपये में महंगा लग रहा था।
बिल्कुल। जी बिल्कुल बिल्कुल।
यानी कि उसका रेट गया हज़ार से चार हज़ार, रेट चार गुना दिख रहा है, पर वो एक्चुअल में अगर वैल्यू वाइज देखें जो उसमें पैसा उस टाइम पे लगाया गया था वो चालीस गुना बढ़ चुका होता अगर आपने लगाया होता तो।
बिल्कुल बिल्कुल। आज का प्राइस उसका चार हज़ार है, लेकिन हज़ार रुपये पर अगर मैंने शेयर खरीदे होते और बोनस शेयर और स्प्लिट को अगर मैं कंसिडर कर दूं तो हो सकता है कि मेरा वो प्राइस दो सौ ढाई सौ रुपये के आसपास ही आ जाए या इनफैक्ट उससे भी नीचे आ जाए, सौ रुपये भी आ जाएगा।
सौ रुपये पे आ जाएगा ना, क्योंकि चालीस गुना हो चुका है स्टॉक,
हाँ तो आप सौ रुपये के आसपास आ जाएगा।
क्वांटिटी दस गुना हो गई, प्राइस चार गुना हो गया, तो प्राइस एडजस्टेड प्राइस आपका सौ रुपये पे आ जाता।
बिल्कुल बिल्कुल। तो आप समझ सकते हैं कि हज़ार रुपये का जो शेयर था वो तो मुझे सौ रुपये में मिल गया ना, क्योंकि कंपनी ने तो इस तरीके से ना Stock Market में जो ब्लू चिप कंपनीज होती हैं, बड़ी कंपनीज होती हैं, इस तरीके से वो बेनिफिट पास ऑन करती हैं इन्वेस्टर के पास।
हम्म।
तो ये चीज़ें समझनी ज़रूरी है कि जो
और जो आम एक इन्वेस्टर होता है उसको ये चीज़ के बारे में पता ही नहीं होता।
हाँ उसको ये पता नहीं होता, उसको तो सिर्फ ये पता है कि सौ रुपये पर ख़रीदना है और डेढ़ सौ रुपये पर बेच देना है। लेकिन देखिए अगर वेल्थ क्रिएट आपको करनी है तो वेल्थ क्रिएट होगी लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट में। यानी कि आज कोई शेयर आप खरीदिए सौ रुपये पर और ऐसा नहीं है कि वो एक सौ चालीस डेढ़ सौ पहुँच गया तो उसको आ, सेल करके निकल जाना है। उसमें ना आपको एक लिमिट लगानी होगी कि इतने अमाउंट के साथ मैं स्विंग ट्रेडिंग करूँगा और ये जो मेरी कैपिटल है ये लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के लिए है और उस पर आपको हाथ भी नहीं लगाना है। जब आप देखेंगे कि फोर्टी परसेंट फिफ्टी परसेंट का प्रॉफिट आ रहा है तो आप उसको एग्जिट करके और प्रॉफिट को लेना चाहेंगे। कहीं आप ये सोचेंगे कि ऐसा ना हो।
एक ही Account में अगर काम करते हैं तो वो ऐसा होगा कि आप खीर और कढ़ी एक साथ ही बना रहे हो एक पतीले में।
बिल्कुल <laughs> सही एग्जांपल दिया आपने। और देखिए जब आप डीमैट खोलते हैं और उसमें प्रॉफिट दिखाई देता है ना तो बस ये मन करता है कि ऐसा ना हो कि Stock Market में कोई क्रैश आ जाए और ये जो मेरा प्रॉफिट अभी हाथ में आ रहा है ये ऐसा ना हो कि मार्केट के क्रैश के साथ चला जाए। तो आपके व्यू के अकॉर्डिंगली ना वो बढ़ नहीं रहा, वो गिरना स्टार्ट हो गया। तो जब आपको प्रॉफिट हो रहा था तो आप दस पंद्रह रुपये पर उसमें से एग्जिट कर रहे थे, लेकिन जब वो गिरना स्टार्ट हुआ तो आप क्या है कि आप उसको नाइन्टी फाइव नाइन्टी तक जाते हुए देखोगे। आप इस उम्मीद में उसको होल्ड करोगे कि कहीं दोबारा से ये सौ रुपये पर पहुंचेगा, एक सौ पाँच, मतलब प्रॉफिटेबल होऊंगा और जब ही निकलूंगा। तो देखिए इसमें हमेशा ये आपको ध्यान में रखना है कि अगर आप दस पंद्रह रुपये का प्रॉफिट लेना चाह रहे हैं तो उसमें ना एक स्टॉप लॉस भी आपको मेंटेन करना पड़ेगा। यानी कि अगर आप सौ रुपये पर कोई शेयर खरीद रहे हैं तो आपको नाइन्टी फाइव रुपीज़ का स्टॉप लॉस भी मेंटेन करना है,
ये उन लोगों के लिए है जो ट्रेडिंग कर रहे हैं, मतलब जिनका एक टारगेट फिक्स है कि मुझे इतना चाहिए, तो उसको लॉस भी एक फिक्स रखना पड़ेगा।
जो ट्रेडिंग कर रहे हैं जी। हाँ, स्विंग ट्रेडिंग कर रहे हैं या बहुत से लोग हैं जो इंट्राडे करते हैं।
हम्म।
तो स्विंग ट्रेडिंग वाले देखिए मैंने अक्सर देखा है कि जब वो शेयर को बाय करते हैं ना तो वो इस मेंटेलिटी से करते हैं कि मैं स्विंग ट्रेडिंग मतलब कुछ ही महीनों के लिए या कुछ हफ्तों के लिए इसको खरीद रहा हूँ। जब तक वो प्रॉफिट में रहता है जब तक तो उनकी वो स्विंग ट्रेडिंग रहती है, लेकिन जब वो लॉस में जाना स्टार्ट हो जाता है तो वो क्या करते हैं कि उसको होल्ड कर लेते हैं। अब अपनी स्विंग ट्रेडिंग की पोजीशन को वो लॉन्ग टर्म में कन्वर्ट कर देते हैं। क्यों कर देते हैं? क्योंकि वो लॉस में है।
पोजीशन लॉस में रहती है तो लॉस में से ना कोई भी एग्जिट करना पसंद नहीं करता।
पॉडकास्ट में आगे बढ़ें उससे पहले अगर आप शेयर मार्केट सीखना चाहते हो तो आप ज्वाइन कर सकते हो मेरा फ्री शेयर मार्केट कोर्स, जहां पे कि आपको शेयर मार्केट सीखने को मिलेगा बिल्कुल बेसिक से एडवांस तक, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ द कॉस्ट। तो इस कोर्स की डिटेल मिलेगी आपको इस पॉडकास्ट के डिस्क्रिप्शन में, तो अभी के अभी डिस्क्रिप्शन ओपन करो, कोर्स की डिटेल्स को रीड करो और कोर्स को ज्वाइन करो। और अगर आपने अभी तक टेलीग्राम चैनल ज्वाइन नहीं किया तो शेयर मार्केट से जुड़ी हुई लेटेस्ट न्यूज़, इन्फॉर्मेशन और अपडेट्स आपको सबसे पहले मिलती रहती हैं मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जिसका जो लिंक है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा। तो अभी के अभी लिंक के ऊपर क्लिक करके टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर। तो भाई इससे मुझे भी ना एक छोटा सा इंसिडेंट याद आ गया तीन चार साल पहले का। उस टाइम पे मैं बड़ा एक्टिवली स्विंग ट्रेडिंग करता था। उस टाइम पे मैंने एक स्टॉक लिया लगभग बारह सौ रुपये की रेट पे। ये सोचा कि चलो ठीक है यार पंद्रह सौ रुपये तक जाएगा, बेच देंगे। वो तेरह साढ़े तेरह सौ गया भी, ठीक है, उसमें मुझे कुछ प्रॉफिट आया भी, मैंने उसको निकाला नहीं, ठीक है। और उस टाइम पे फिर वो बाद में मैं कुछ और चीज़ों में लग गया, मेरा उसके ऊपर ध्यान नहीं रहा। फिर वो स्टॉक गिर के जो है छः सौ सात सौ रुपये आ गया, ठीक है, वहाँ से लगभग तीस चालीस परसेंट वो गिर गया। और अभी भी मेरे पास में वो पड़ा हुआ है, अभी कुछ छः सात सौ का उसका रेट होगा, अभी मेरे रेट से तीस पैंतीस चालीस परसेंट नीचे चल रहा है। तो वो मेरी जो थी स्विंग ट्रेड थी और मैं उसमें इन्वेस्टर बन गया फोर्सफुली। उसके बाद में उसके ना जो फंडामेंटल थे वो कंपनी के ठीक ठाक थे, ऐसा नहीं कह सकते ख़राब थे, ठीक ठाक फंडामेंटल थे, बहुत बढ़िया नहीं थे। और वो स्टॉक जो है अगर मैं चाहूँ तो उसको निकाल सकता हूँ, पर मैंने उसको लेके रखा हुआ है, मैं उसको निकालूंगा नहीं, ठीक है। वैसे मेरे बाकी जो शेयर थे वो तो निकल गए हैं, पर उस शेयर को मैं अभी भी लेके बैठा हुआ हूँ और हो सकता है मैं उसको अगले दस साल ही होल्ड करूँ। उसको होल्ड करने के पीछे का रीज़न ये है कि वो स्टॉक मुझे हमेशा याद दिलाता रहेगा कि अगर आपको कोई स्टॉक लेके रखना है, उसके बाद तो मैं एक्टिवली स्विंग ट्रेडिंग नहीं कर रहा हूँ, इन्वेस्टिंग पे शिफ्ट कर दिया। तो अब मैं जो स्टॉक में अगर स्विंग ट्रेडिंग भी करता हूँ ना, तो मैं ऐसे स्टॉक में करता हूँ जिसमें मैं लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट भी करना पसंद करूँ।
जो स्ट्रॉन्ग फंडामेंटल वाली कंपनी है उसी में आप स्विंग ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं।
हाँ, यानी कि अगर कोई सौ रुपये का स्टॉक है, मैं सोचता हूँ कि सौ का डेढ़ सौ जा सकता है, ठीक है, मैं स्विंग ट्रेड लेना चाहता हूँ उसमें, तो स्विंग ट्रेड मैं उसी स्टॉक में लूँगा जिसको मैं अगले पाँच दस साल के लिए होल्ड कर सकता हूँ। मुझे पता है कि आने वाले टाइम पे कंपनी ग्रो करेगी। पहले मैं क्या है कि कई कई बार ख़राब फंडामेंटल वाले स्टॉक में भी ट्रेड कर लेता था। मेरे स्टॉक जनरली सेवेंटी परसेंट तो अच्छे फंडामेंटल वाले में रहते थे और तीस परसेंट थोड़े ख़राब फंडामेंटल वाले में रहते थे, पर फिर भी वो स्टॉक मैंने जो है निकाल दिए, प्रॉफिट में निकाले, और उसमें से एक स्टॉक बच गया, वो अभी भी पड़ा हुआ है और उसको जब तक प्रॉफिट में नहीं आएगा मैं उसको रखूँगा। उसका रीज़न ये है, निकालने को मैं निकाल सकता हूँ, उससे मुझे ज़्यादा फ़र्क नहीं पड़ता, पर वो चीज़ मेरे को याद कराती रहेगी कि आपने ख़राब फंडामेंटल वाला शेयर लिया था स्विंग के लिए, लिया था, पाँच दस दिन में महीने में प्रॉफिट लेके निकल जाऊँगा, और अब उसको तीन साल हो गए हैं पड़े हुए।
मतलब वो आपकी गलती को रिमाइंड करवाता रहेगा।
वो गलती को रिमाइंड कराता रहेगा।
बिल्कुल बिल्कुल। और देखिए, जब भी स्विंग ट्रेडिंग की बात होती है ना तो बहुत से जो इन्वेस्टर हैं वो फंडामेंटल्स को थोड़ा सा अवॉइड कर देते हैं और चार्ट्स को और इंडिकेटर के बेसिस पर थोड़ा ज़्यादा ट्रेड करना पसंद करते हैं। तो जब आप चार्ट्स को और इंडिकेटर के बेसिस पर जब आप ट्रेड करते हैं ना स्विंग ट्रेड, तो उसमें सबसे बड़ी प्रॉब्लम यही रहती है कि जब तक वो प्रॉफिट में चल रहा है ट्रेड जब तक तो ठीक है, लेकिन जैसे ही वो लॉस में जाना स्टार्ट हुआ तो आप उसको होल्ड करके बैठ जाते हैं और आप ये नहीं देखते कि कंपनी के फंडामेंटल्स कैसे हैं। और सबसे बड़ी प्रॉब्लम रिटेल इन्वेस्टर्स के साथ यही रहती है कि वो ख़राब फंडामेंटल्स वाली कंपनियों को भी कई सालों तक होल्ड कर लेते हैं।
जबकि उन्हें करना क्या चाहिए था कि पाँच परसेंट या दस परसेंट का उन्हें एक अपना स्टॉप लॉस सेट करना चाहिए था और जैसे ही वो स्टॉप लॉस हिट हुआ उसमें से उन्हें एग्जिट कर देना चाहिए था। जब मेहनत की कमाई जाती है तो दिल पे एक धक्का लगता है और दूसरा वो पर्सन एक्सेप्ट नहीं कर पाता कि ये मुझसे गलती कैसे हो गई। देखिए, मार्केट में सबसे बड़ी चीज़ है कि आप अपनी गलती को एक्सेप्ट करें और जो आपने गलत ट्रेड ले लिया उसमें से एग्जिट करें टाइम से। अगर आप अपनी गलती को एक्सेप्ट नहीं करेंगे तो आप, आपके ट्रेडिंग में आप देखेंगे कि कुछ एक दो साल में इतने सारे कचरा शेयर्स इकट्ठे हो जाएँगे जो कि आपके लॉस में ही ट्रेड होते रहेंगे और उसमें से प्रॉफिटेबल एग्जिट करना तो मुझे लगता है कि अगले दस साल तक भी उसमें पॉसिबल नहीं रहेगा। तो सबसे ज़रूरी है कि स्टॉप लॉस आपको मेंटेन करना है अगर आप स्विंग ट्रेडिंग करना चाहते हैं मार्केट में।
तो भाई 2010 तक की जर्नी तो आपने बता दी, उसके आगे क्या हुआ वो भी बताओ।
देखिए, 2010 तक जो मैंने शेयर्स खरीदे थे उनमें काफ़ी बड़ा मेरा लॉस चल रहा था। तो एक तरीके से आप बोल सकते हैं कि मेरी ना हिम्मत टूट चुकी थी Share Market में, क्योंकि इनिशियल आपको अगर डेढ़ लाख रुपए आपके चालीस पचास हज़ार रुपये बचें और वो भी ऐसे पर्सन के जिसकी सैलरी बहुत ज़्यादा नहीं है, तो एक तरीके से हिम्मत टूट चुकी थी और अगले एक से दो साल मैंने बहुत ज़्यादा कोई इन्वेस्टिंग या ट्रेडिंग नहीं करी मार्केट में। लकीली 2013 में जिस कंपनी में मैं जॉब कर रहा था उस कंपनी ने मुझे एक प्रोजेक्ट के लिए दुबई भेज दिया। अब दुबई जाने से देखिए मेरा सबसे बड़ा बेनिफिट क्या हुआ कि एक मैं थोड़ा सा ना एक माहौल मेरा शिफ्ट हो गया और दूसरा वहाँ पर जो मुझे सैलरी मिल रही थी उस पर मुझे काफ़ी अच्छी सेविंग हो हो जाती थी।
तो पहले जैसे आपकी सैलरी दस बारह हज़ार रुपये के आसपास थी, तो वहाँ पे आपको कितनी सैलरी मिल रही थी उस टाइम पे?
वहाँ आप ये लगाइए कि वहाँ यहाँ से दस गुना सैलरी मिल रही थी और वहाँ के अगर मैं एक्सपेंसेस को माइनस करने के बाद भी एक अच्छी खासी अमाउंट में सेविंग कर पाता था। तो दुबई जाने के बाद आ, मैंने कुछ एक साल तक वहाँ पर भी कोई ट्रेडिंग नहीं करी और एक अच्छा खासा फंड मेरे पास इकट्ठा हो चुका था। तो एक साल के बाद फिर मैंने दोबारा से मार्केट में इंटरेस्ट लेना स्टार्ट किया, क्योंकि देखिए आपको पता है कि जब आपके पास पैसा होता है ना तो मार्केट अपने पास वो दोबारा से खींचती है। तो जब मेरे पास पैसा हुआ, एक साल मैंने जो सेविंग्स थी वो बैंक अकाउंट में था मेरा, तो अब मैं ये सोचता था कि ये जो मेरे पास पैसे पड़े हुए हैं बैंक में, ये किस तरीके से मैं इसको डबल कर पाऊँ या ऐसी जगह इन्वेस्ट कर दूँ ताकि यहाँ से मुझे अच्छे रिटर्न्स मिल सकें। तो देखिए मैं Stock Market में काम करता था तो मुझे जो पहला ऑप्शन दिखाई दिया वो Stock Market ही दिखाई दिया। तो एक साल के बाद मैंने दोबारा से थोड़ा थोड़ा मैं मार्केट में एक्टिव होना स्टार्ट हुआ और उस टाइम पर भी मैंने कुछ शेयर्स खरीदे। लेकिन देखिए वहाँ पर भी मैंने एक ये गलती कर दी कि बहुत कि मैंने ना वहाँ पर बहुत ज़्यादा स्टडी करने के बाद शेयर्स नहीं खरीदे। यानी कि जो गलती मैं चार पाँच साल पहले कर रहा था वो दोबारा से मैं गलती रिपीट कर करने लगा, क्योंकि उस टाइम पर मार्केट में आपको पता है 2014 के आसपास की मैं बात कर रहा हूँ, 2014 के आसपास मार्केट में कुछ ऐसे शेयर्स थे। देखिए मैं बात कर रहा हूँ 2014 की, तो 2014 में कुछ ऐसे शेयर्स थे जिनके ऊपर मैं काफ़ी लंबे टाइम से आप बोल सकते हैं कि वॉच लिस्ट में मैंने उन शेयर्स को रखा हुआ था और वो कंपनीज मान लीजिए साढ़े चार सौ पाँच सौ रुपये की कंपनी है वो तीन सौ रुपये के आसपास आ गई, तो उन कंपनी को मैंने दोबारा से बाय करना स्टार्ट कर दिया। अब उसमें ये हुआ कि जो कंपनी तीन सौ रुपये थी वो गिरकर मार्केट में एक बड़ा क्रैश आया, उसके बाद वो कंपनी सौ रुपये के आसपास आ गई, यानी कि जो मेरी कैपिटल थी वो दोबारा से वन थर्ड रह गई।
तो वही गलती मैं दोबारा से रिपीट कर रहा था और जो मैंने उस टाइम पर दुबई में मैंने कुछ आठ दस शेयर्स ख़रीदे थे, उन्हीं को फिर मैंने होल्ड किया और फिर दुबई से आने के बाद फिर मैंने अपना थोड़ा
दुबई आप कब तक थे?
दुबई था मैं 2013 से लेकर 2015 तक, दो साल में दुबई था, वहाँ पर प्रोजेक्ट चला और उसी दौरान मैंने कुछ आठ दस शेयर्स ख़रीदे थे जो मेरे फंड वहाँ पर इकट्ठे हुए थे उससे। अब वो भी मेरे लॉस में चलने लगे ट्रेड। तो वहाँ से आने के बाद 2015 के बाद 2016-17 में थोड़ा सा मैंने अपना एजुकेशन पर ध्यान दिया। एजुकेशन मीन्स Stock Market की एजुकेशन, यानी कि कंपनी को, यानी किसी शेयर को अगर आप खरीद रहे हैं तो उसमें क्या क्या चेक पॉइंट रहते हैं जिनको हम खरीदने से पहले हमें चेक करना चाहिए। 2017-18 से मैंने दोबारा से एक्टिवली मार्केट में काम करना स्टार्ट किया और लकीली वो अभी तक बहुत अच्छी चल रही है।
तो भाई ये तो आपकी जर्नी हो गई। अभी बात करते हैं थोड़ी आपकी ट्रेडिंग स्ट्रैटेजी, इन्वेस्टिंग स्ट्रैटेजी के ऊपर। तो अभी करंटली आप मार्केट में क्या करते हो?
देखिए, मैं प्रेफर करता हूँ long term investment. Swing trading भी कर लेता हूँ, लेकिन जो मेरा मैक्सिमम इन्वेस्टमेंट रहती है वो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट ही रहती है। और स्टार्टिंग में जो आपने लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट पर्पज़ से शेयर्स खरीदे थे उनको भी आप स्विंग ट्रेडिंग के थ्रू बेच कर निकल जाते हैं। तो मैं आपको ये सजेस्ट करूँगा, और जो मेरी खुद की स्ट्रेटजी है कि मैं जब भी स्विंग ट्रेडिंग के लिए शेयर खरीदता हूँ तो वो एक अलग डीमेट में खरीदता हूँ, और जो लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट के शेयर्स खरीदता हूँ वो मैं अलग डीमेट में खरीदता हूँ। और इन दो से तीन Demat Account में मैं अलग अलग स्ट्रेटजी के ऊपर काम करता हूँ, यानी कि लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट का Demat Account अलग है और स्विंग ट्रेडिंग का अलग है।
तो भाई लॉन्ग टर्म की बात तो हम करेंगे बाद में, पहले बात करते हैं स्विंग ट्रेडिंग के बारे में कि स्विंग ट्रेडिंग में आप क्या स्ट्रैटेजी फॉलो करते हो, किस तरह से आप जो स्टॉक्स हैं उनको सेलेक्ट करते हो, क्या प्रोसेस रहता है उसका।
देखिए, अगर स्विंग ट्रेडिंग की बात करूँ तो मैं किसी शेयर्स को ख़रीदता हूँ पंद्रह से बीस दिन के लिए, या अगर एक से दो महीने भी उसको होल्ड करना पड़ जाए, मिनिमम मैं पंद्रह दिन की होल्डिंग के लिए उसको बाय करता हूँ। और अगर वो दो चार महीने में मुझे लगता है कि स्टॉक में पोटेंशियल है या टेक्निकल बेसिस पर मुझे लगता है कि आने वाले दो से तीन महीने में इस शेयर में और भी गेन देखने को मिल सकता है, तो मैं उसको होल्ड कर लेता हूँ। लेकिन देखिए, स्विंग ट्रेडिंग में जो मैक्सिमम मेरे शेयर्स रहते हैं एट्टी परसेंट, मैं आपसे बोलूँगा कि एट्टी परसेंट जो शेयर्स रहते हैं मेरे, वो उसमें मैं पहले से टारगेट सेट करता हूँ। यानी अगर ये शेयर मैं सौ रुपये पर खरीद रहा हूँ तो उसमें मेरा एक टारगेट फिट रहता है कि मैं एक सौ बीस रुपये पर इसको सेल करके निकल जाऊँगा, यानी कि बीस परसेंट का मैं इसमें गेन लूँगा। तो एक एग्जांपल मैं देता हूँ, मान लीजिए कोई शेयर मैंने सौ रुपये पर ख़रीदा तो उस पर मैं एक टारगेट सेट कर देता हूँ कि एक सौ दस रुपये पहुँचेगा, यानी कि दस परसेंट का प्रॉफिट रहेगा, तो मैं दस परसेंट का प्रॉफिट लेकर उसमें से एग्जिट कर जाता हूँ। और दूसरी तरफ इसी तरीके से मैं स्टॉप लॉस भी अपना मेंटेन करता हूँ, नाइन्टी फाइव रुपीज़ का, मान लीजिए पाँच परसेंट का मैंने स्टॉप लॉस मेंटेन किया, यानी कि पाँच परसेंट का अगर लॉस रहेगा तो भी मैं लॉस को लेकर एग्जिट कर जाऊँगा। पहले देखिए मैं यही गलती करता था कि जब आ, मेरा स्टॉक लॉस में जाता था तो मैं उसमें से एग्जिट नहीं करता था, क्योंकि एक मेंटेलिटी रहती है कि कि हमारा जो डिसीजन है वो गलत कैसे हो सकता है, यानी कि कोई शेयर ख़रीदा तो वो नीचे कैसे जा, जा तो वो नीचे कैसे जा सकता है, ये हम एक्सेप्ट नहीं करते थे। तो लेकिन अब जो मेरी मेंटेलिटी है थोड़ी सी चेंज हो गई है मार्केट के साथ साथ, जैसे जैसे एक्सपीरियंस लिया मैंने। पाँच परसेंट का अगर मुझे लॉस भी बुक करना पड़े तो मुझे उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है और मैं पाँच परसेंट का लॉस लेकर भी मार्केट से एग्जिट कर जाता हूँ।
और जनरली आपका टारगेट कितना है? दस परसेंट ही रहता है या कभी ज़्यादा रहता है या वेरी करता है स्टॉक टू स्टॉक?
देखिए वेरी करता है स्टॉक टू स्टॉक, लेकिन जैसे मैंने बताया कि 80 परसेंट जो मैं स्टॉक्स खरीदता हूँ वो एक फिक्स टारगेट के साथ खरीदता हूँ, यानी कि 10-12 परसेंट अगर मुझे प्रॉफिट मिल जाएगा तो मैं एग्जिट कर जाता हूँ। लेकिन कुछ शेयर्स ऐसे रहते हैं कि मान लीजिए रिसेंटली उनमें कुछ अपडेट आया, कुछ न्यूज़ ऐसी आई है, यानी उसके कुछ रिजल्ट ऐसे आए हैं जिसमें मुझे लगता है कि इस कंपनी के शेयर में और पोटेंशियल है, यहाँ से वो अगर 10 परसेंट या कंपनी के क्वार्टरली रिजल्ट आए और उन क्वार्टरली रिजल्ट में कंपनी ने अच्छा परफॉर्म किया है तो ऐसे स्टॉक्स को मैं थोड़ा सा और होल्ड कर देता हूँ
कि चलो अगले क्वार्टर के रिजल्ट अच्छे आएंगे, स्टॉक और बढ़ेगा तब निकल जाएंगे, ये हिसाब से।
नहीं, अगले क्वार्टर तक मैं उसको होल्ड नहीं करता हूँ, क्योंकि अगला क्वार्टर फिर तीन चार महीने बाद आता है, पाँच महीने बाद। अब मान लीजिए मैंने कोई शेयर आज ख़रीदा और उसके पाँच दिन बाद, दस दिन बाद उसके क्वार्टरली नंबर्स आ गए, तो उन नंबर्स में अगर कुछ इंप्रूवमेंट मुझे देखने को मिलती है, क्योंकि देखिए मुझे पता है कि अगर कंपनी के क्वार्टरली नंबर्स अच्छे आ रहे हैं तो उन कंपनीज़ में बाइंग आएगी, और जब भी कम, किसी भी कंपनी में बाइंग आती है तो उस कंपनी के शेयर प्राइस में हमें बढ़त देखने को मिलती है। अगले क्वार्टरली रिजल्ट का मैं वेट नहीं करता। अब देखिए फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग स्टॉक्स को सिलेक्ट करने का सबसे बड़ा रीज़न ये है कि मान लीजिए कोई मार्केट में ऐसी न्यूज़ आ, आ जाती है जिससे कि मार्केट एकदम से क्रैश हो जाए, तो वो थोड़ा सा अपने को सेफ गार्ड उससे मिल जाता है कि कंपनी चलिए ठीक है स्विंग ट्रेडिंग के लिए ली थी, लेकिन कोई ओवरनाइट ऐसा कोई क्रैश आ जाता है तो उससे हम थोड़ा सा सेफ रहते हैं, क्योंकि हमें पता है कि फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग है तो थोड़ा सा वहाँ से वो रिकवर कर जाएगी। तो इस तरीके से मैं स्विंग ट्रेडिंग भी करता हूँ तो फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज में ही करना पसंद करता हूँ।
और भाई स्विंग ट्रेडिंग में आप क्या स्ट्रेटेजी यूज़ करते हो, वो थोड़ा बताओ।
अब देखिए स्विंग ट्रेडिंग की अगर मैं अपनी स्ट्रेटजी की बात करूं, जिससे मैं पर्सनली जिस पर मैं काम करता हूं और अपने व्यूअर्स को भी मैं बता दूं, बहुत अच्छी स्ट्रेटजी है। और इस स्ट्रेटजी को अगर आप यूज़ करेंगे तो इसमें आरएसआई आपको देखने की ज़रूरत नहीं है। अब देखिए आरएसआई की अगर बात करें तो आरएसआई आपको पता है दो तीन तरीके से आरएसआई को ट्रेड किया जाता है। एक तो सेवेंटी और थर्टी की एक रेंज रहती है, उसमें लोग उसको ट्रेड करना पसंद करते हैं, या उसको आप ट्वेंटी एट्टी की रेंज भी बोल सकते हैं।
और कुछ लोग होते हैं जो आरएसआई के 50 वाली जो लाइन रहती है उस पर ट्रेड करना पसंद करते हैं, यानी कि 50 से अगर नीचे स्टॉक यानी कि प्राइस थोड़ा सा वीक पड़ रहा है तो उसको वो सेल करते हैं, या अगर 50 से ऊपर जा रहा है आरएसआई यानी कि यानी कि प्राइस में स्ट्रेंथ आ रही है और उसको वो बाय करना पसंद करते हैं। तो जो मैं स्ट्रेटजी यूज़ करता हूँ उसमें आपको आरएसआई देखने की ज़रूरत नहीं है, यानी कि आरएसआई की जो 50 वाली लाइन है उसको आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि जब भी इस सेटअप का क्रॉसओवर हमें देखने को मिलता है तो वहाँ पर आरएसआई ऑटोमेटिक आपको 50 से ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। तो पर्सनली मैं इस सेटअप के ऊपर काम करता हूँ और इसमें देखिए मैं करता क्या हूँ, सिंपली मैं ईएमए को यूज़ करता हूँ, एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज को। इसमें मैं दो ईएमए लेता हूँ, नाइन डेज़ का ईएमए और ट्वेंटी वन डेज़ का ईएमए, और इसका जब भी हमें क्रॉसओवर देखने को मिलता है तो वहाँ पर मैं अपना ट्रेड को प्लेस कर देता हूँ। तो आप अगर देखिए चार्ट के ऊपर ये दोनों ईएमए को सेट करेंगे और इसके क्रॉसओवर को अगर आप देखेंगे तो क्रॉसओवर के साथ साथ आप देखिए अगर आप आरएसआई भी उसमें लगाएंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि जब भी इनका क्रॉसओवर हमें देखने को मिलता है तो आरएसआई ऑटोमेटिकली आपको 50 से ऊपर जाता हुआ दिखाई देता है। या अगर मैं डाउन टर्न की बात करूँ,
तो आप जो ई एम ए क्रॉसओवर लेते हो वो ये लेते हो कि 21 की जो मूविंग एवरेज है, 21 की जो ई एम ए है, 9 वाली उसको क्रॉस कर रही है, उस क्रॉसओवर पे आप अपना ट्रेड बनाते हो।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
तो हमारे जो नए व्यूअर्स हैं जो Stock Market में उतने एक्टिव नहीं हैं, वो सोच रहे होंगे कि भाई ये ई एम ए क्या होती है। तो मैं आपको एक बेसिक कंसेप्ट समझा देता हूँ। तो सबसे पहले आपको एम ए समझना पड़ेगा, इनकी मूविंग एवरेज। मूविंग एवरेज का क्या मतलब होता है कि पिछले 10 या 20 दिन का कोई स्टॉक प्राइस है, मान लो पिछले 20 दिन का है, पिछले 20 दिन का जो स्टॉक प्राइस है उसकी एक एवरेज निकलती है। मान लो क्लोज का मूविंग एवरेज है, ठीक है, उसका पीरियड है क्लोज, तो मतलब पिछले 20 दिन का जो क्लोजिंग प्राइस है उसकी एवरेज निकाल के एक मूविंग एवरेज बन जाएगी। वो जो एवरेज है वो प्राइस के साथ साथ में मूव होती रहेगी, यानी कि एनी टाइम वो जो दिन चल रहा है उसके पिछले 20 दिन की जो एवरेज है वो क्या है, वो आपको दिखेगी मूविंग एवरेज में। और जो एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज होती है उसमें क्या होता है कि जो रिसेंट वाले दिन हैं उनकी वेटेज ज़्यादा होती है और पुराने दिन की वेटेज कम होती है। तो ई एम ए जो है प्राइस के साथ में फास्टली रिएक्ट करती है, और जो सिंपल मूविंग एवरेज होती है जिसको एस एम ए बोलते हैं, उसको मूविंग एवरेज भी बोलते हैं, एम ए भी बोलते हैं और एस एम ए भी बोलते हैं। तो जो एस एम ए यानी कि सिंपल मूविंग एवरेज होती है वो प्राइस के साथ में स्लो रिएक्ट करती है, और जो ई एम ए है वो प्राइस के साथ में फास्ट रिएक्ट करती है। तो ये होती है बेसिकली एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज। और भाई जो स्ट्रेटेजी यूज़ करते हैं उसमें क्या करते हैं, 21 और 9 ई एम ए का क्रॉसओवर।
नाइन जैसे ई एम ए जी, बहुत अच्छा एक्सप्लेन किया आपने ईएमए को। और देखिए ईएमए को सिलेक्ट करने का सबसे बड़ा रीज़न मेरा यही है कि वो थोड़ा सा फास्ट मूविंग है, यानी कि वो सिंपल मूविंग एवरेज से पहले अपने को सिग्नल दे देता है कि स्टॉक का क्रॉसओवर हमें देखने को मिल रहा है या नहीं।
हम्म।
तो इसीलिए मैं ईएमए को यूज़ करता हूँ और उसके बेसिस पर मैं ट्रेड लेता हूँ।
तो आपके ट्रेड लेने का पॉइंट क्या रहता है कि 21 की हमने एक ई एम ए ले ली, 9 की ई एम ए उसको क्रॉस कर रही है, वहाँ पे आप ट्रेड लेते हो।
बिल्कुल बिल्कुल, नाइन की जैसे ही E M A twenty one days की ईएमए को क्रॉस करेगी तो वहाँ पर मैं अपना ट्रेड प्लेस कर देता हूँ।
तो भाई आप सिर्फ क्रॉसओवर पे काम करते हो या फिर उसके साथ में कुछ और भी देखते हो?
देखिए, मेरा ये सेटअप तो रहता ही है, लेकिन इसके साथ साथ मैं वॉल्यूम्स को और ऐड करता हूँ। अब देखिए, मैं आपको और अपने व्यूअर्स को ये बता दूँ कि जब भी आप कोई सेटअप बनाएं, कोई भी ट्रेडिंग सेटअप बनाएं, उसमें वॉल्यूम्स को ज़रूर आप ऐड कीजिए, क्योंकि देखिए बहुत टाइम ऐसा होता है कि हम कोई ट्रेडिंग सेटअप बनाते हैं और उसमें बहुत बार आपको क्रॉसओवर देखने को मिलते हैं। लेकिन देखिए कुछ क्रॉसओवर ऐसे होते हैं जो फॉल्स क्रॉसओवर भी हमें देखने को मिलते हैं, उसमें से कुछ ऐसे क्रॉसओवर रहते हैं जहाँ पर हमें एक्चुअल में काम करना होता है। तो ये चीज़ों का जो डिफरेंस है, जो फेक आप बोल सकते हैं फेक क्रॉसओवर देखने को मिल रहा है या एक्चुअल क्रॉसओवर, इन दोनों में जो डिफ्रेंशिएट करता है वो है वॉल्यूम। जब आप वॉल्यूम को यूज़ करते हैं तो आपको बहुत सारी चीज़ें क्लियर हो जाती हैं कि ये जो क्रॉसओवर आपको देखने को मिल रहा है इस पर आपको ट्रेड लेना है या नहीं लेना। और जब भी देखिए क्रॉसओवर के साथ साथ वॉल्यूम के साथ क्रॉसओवर देखने को मिलता है तो उस टाइम पर मैं अपने ट्रेड को प्लेस कर देता हूँ।
अच्छा, तो वॉल्यूम की भाई इसमें क्या सिग्निफिकेंस रहती है, वॉल्यूम से क्या पता चलता है?
देखिए, वॉल्यूम से हमें ये पता लगता है कि कितने नंबर ऑफ बायर्स या कितने नंबर ऑफ सेलर्स मार्केट में एक्टिव हैं इस पर्टिकुलर स्टॉक को लेकर। बहुत ज़्यादा वॉल्यूम के साथ अगर क्रॉसओवर हमें देखने को मिल रहा है, स्टॉक ऊपर जा रहा है, इसका मतलब है कि बाइंग इंटरेस्ट कहीं ना कहीं बायर्स का इस स्टॉक में हमें देखने को मिल रहा है। और जब भी किसी भी स्टॉक में बायर्स का इंटरेस्ट हमें देखने को मिलता है तो वहाँ से स्टॉक में हमें और ज़्यादा तेज़ी देखने को मिलती है।
नॉर्मल मान लो 20 दिन की एवरेज एक वॉल्यूम है, मतलब मान लो 20 दिन की एवरेज वॉल्यूम है पचास हज़ार, ठीक है, तो उससे कितने गुना ज़्यादा जो वॉल्यूम है उस पर लगेगा कि हाँ भाई अब कुछ मज़ेदारी है इसमें, कुछ ऐसा कोई स्पेसिफिक क्राइटेरिया है या कैसा क्या रहता है आपका
हम्म। देखिए अगर जी जी क्राइटेरिया? देखिए, अगर मान लीजिए पचास हज़ार किसी स्टॉक में नॉर्मल वॉल्यूम आ रही है, वहाँ से वो वॉल्यूम अगर सडनली डबल हो जाए, मान लीजिए एक लाख या उससे ऊपर पहुँच जाए, तो इसमें आप बोल सकते हैं कि कहीं ना कहीं इन्वेस्टर्स का बाइंग इंटरेस्ट आ रहा है, क्योंकि वॉल्यूम एकदम से यहाँ पर डबल हो रही है। तो कई बार हमें देखने को मिलता है कि किसी स्टॉक में डबल तीन तीन चार चार गुना हमें वॉल्यूम बढ़ती हुई दिखाई देती है। तो ऐसे क्रॉसओवर के ऊपर मैं काम करना पसंद करता हूँ।
और अगर वॉल्यूम ड्राई है, नॉर्मल जितनी ही वॉल्यूम है, वॉल्यूम में कुछ फ़र्क नहीं है, बहुत 10-20 परसेंट बढ़ी हुई है, उसमें आप काम नहीं करते?
नहीं नहीं, ऐसे क्रॉसओवर को मैं अवॉइड करना पसंद करता हूँ, क्योंकि देखिए 10-20 परसेंट वॉल्यूम कोई बहुत ज़्यादा आप ये नहीं बोलेंगे कि बहुत ज़्यादा बाइंग इंटरेस्ट आ रहा है। अब देखिए किसी भी स्टॉक में अगर वॉल्यूम डबल हो रही है, इसका मतलब है कि उस स्टॉक में लोगों का जो इंटरेस्ट है वो भी डबल हो रहा है। तो इसका हम फ़ायदा उठाने की कोशिश करते हैं। और स्विंग ट्रेडिंग में आपको अक्सर ऐसे ही जो इंसिडेंट रहते हैं, ऐसे जो मौके रहते हैं, उनको कैप्चर करने की ज़रूरत रहती है।
अच्छा, तो यानी कि आपकी जो स्ट्रैटेजी रहती है वो नाइन और ट्वेंटी वन की ईएमए का क्रॉसओवर प्लस यहाँ पे वॉल्यूम।
जी हाँ, बिल्कुल। वॉल्यूम तो आपको हमेशा देखिए यूज़ करनी है। जैसे मैंने इस सेटअप के साथ साथ आपको बताया कि वॉल्यूम आपको हमेशा देखनी है। आप कोई सा भी ट्रेडिंग सेटअप बना लीजिए, उसके साथ साथ आप वॉल्यूम को ज़रूर यूज़ कीजिए, क्योंकि देखिए बिना वॉल्यूम के अगर आप ट्रेड करने जाएंगे तो बहुत ज़्यादा चांसेस रहेंगे कि आप फेक क्रॉसओवर में भी फंस जाएंगे और ऐसे टाइम पर आप ट्रेड ले लेंगे जिसके बाद वो एक दो परसेंट बढ़ने के बाद दोबारा से वो आपको डाउन ट्रेंड में जाता हुआ दिखाई देगा, क्योंकि वहाँ पर वॉल्यूम्स नहीं थी।
तो भाई ये तो हो गई Share Market की बात। अभी Share Market के साथ साथ में आप और क्या चीज़ें करते हो और इन सब चीज़ों को आप मैनेज कैसे करते हो एक साथ में? क्या रूटीन रहता है आपका सुबह से लेके शाम तक, आप क्या चीज़ें करते हो?
देखिए, पहले मैं आ, कुछ टाइम तक मैंने इंट्राडे ट्राई किया था, लेकिन देखिए इंट्राडे में होता क्या है, आपको मॉर्निंग में नाइन ओ क्लॉक उठना होता है और पूरे दिन आप बोल सकते हैं कि लगभग आधा दिन आपका लैपटॉप के सामने जाता है, क्योंकि जब भी आप इंट्राडे ट्रेडिंग करते हैं तो वहाँ पर आपको रेगुलर अपडेट रहना पड़ता है कि अभी शेयर का क्या प्राइस चल रहा है और जो आपने टारगेट प्रॉफिट या स्टॉप लॉस लगाया था कहीं वो हिट तो नहीं हो गया या मार्केट में कोई ऐसी न्यूज़ तो नहीं आ गई। तो आप बोल सकते हैं कि इंट्राडे में ना मुझे तो ऐसा लगता था कि बहुत ज़्यादा सिरदर्दी होती थी, क्योंकि नौ बजे लैपटॉप के सामने बैठ जाओ और दो तीन बजे तक लैपटॉप के सामने बैठे रहो। तो इसीलिए मैंने अब रिसेंट कुछ ईयर्स में इंट्राडे को अवॉइड किया और यही मेरा पर्पज़ रहा कि मैं स्विंग ट्रेडिंग की तरफ गया, क्योंकि देखिए स्विंग ट्रेडिंग में होता क्या है, आपने कोई शेयर खरीद लिया, अब वो 10 15 20 दिन या एक महीने तक आपके पोर्टफोलियो में रहेगा। तो आपको ऐसा नहीं है कि नौ बजे से लेकर दो तीन बजे तक आपको लैपटॉप के सामने बैठना है। आपने एक बार शेयर खरीद लिया और उसके बाद आप फ्री हो। ऐसा नहीं है कि दिमाग में कोई टेंशन चल रही है कि जी ओपन पोजीशन खड़ी है उनको स्क्वायर ऑफ करना है। तो स्विंग ट्रेडिंग में सबसे अच्छी बात यह है कि वहाँ पर अपने को काफ़ी फ्री टाइम मिल जाता है और आप अपने फैमिली के साथ भी टाइम स्पेंड कर सकते हैं।
तो अभी भाई बात करते हैं सबसे बड़े प्रॉफिट की और सबसे बड़े लॉस की। वो आपने एक दिन में या एक ट्रेड में कितना किया है? प्रॉफिट की बात बाद में करेंगे, सबसे पहले बात करते हैं लॉस की। तो उसके बारे में थोड़ा बताओ, आप किस तरीके से अपने फंड्स को एलोकेट करते हो, किस तरीके से काम करते हो?
देखिए, अगर मैं लॉस की बात करूँ तो मैंने आपको बताया कि इनिशियल स्टेज में मैंने काफ़ी बड़े बड़े लॉस किए थे और फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तक भी मेरा लॉस हुआ था मेरे टोटल इन्वेस्टमेंट पर। लेकिन पिछले पाँच छः साल में मैंने अपनी स्ट्रेटजी को थोड़ा सा चेंज किया है।
और तब आपकी इन्वेस्टमेंट भी छोटी थी इनिशियली।
हाँ, उस टाइम पर मेरी इन्वेस्टमेंट छोटी थी लकीली, क्योंकि देखिए होता क्या है कि अगर आप इनिशियल स्टेज पर बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर देते हैं, क्योंकि इनिशियल आपको पता है कि नॉलेज होती नहीं है और बिना नॉलेज के Share Market में काम करना ऐसा है जैसे कि आप आग के साथ खेल रहे हैं। तो मेरे साथ ये हुआ लकीली कि मेरे पास इनिशियल जो फंडिंग थी वो कम थी और कम से ही मैंने स्टार्ट किया। तो अब मैंने पिछले चार पाँच साल में अपनी स्ट्रेटजी को चेंज किया है और मैं अपने पोर्टफोलियो को ना थोड़ा सा डाइवर्सिफाइड करके चल रहा हूँ। यानी कि एक एग्जांपल लेते हैं, अगर मेरे पास दस लाख रुपए हैं तो दस लाख रुपए ऐसा नहीं है कि मैंने दो तीन कंपनियों में लगा रखे हैं, उनको मैं अलग अलग कंपनीज़ में डाइवर्सिफाइड करता हूँ। एग्जाम्पल के लिए अगर मेरे पास दस लाख रुपए हैं तो मैंने बीस पच्चीस कंपनीज़ में उनको लगा रखा है। तो
अगर मान लो आपने बीस में लगाया तो एक कंपनी में पचास हज़ार रुपये लग गए।
हाँ, तो एक कंपनी में पचास हज़ार लग गया। अब लॉस की अगर बात करें तो देखिए अगर अ, कोई कंपनी डूब भी जाती है, कोई ऐसी बड़ी न्यूज़ आ जाती है, वैसे तो देखिए इसके चांसेस कम रहते हैं, क्योंकि ज- अ, मैंने आपको बताया था स्टार्टिंग में ही कि मैं फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कंपनीज़ को ही ट्रेड करना पसंद करता हूँ।
हम्म।
और लॉन्ग टर्म की जब मैं बात करता हूँ तो वहाँ पर तो मेरे जो चेक पॉइंट हैं वो चार पाँच और बढ़ जाते हैं, क्योंकि पूरी तरीके से फिल्टर आउट करने के बाद ही मैं किसी स्टॉक को बाय करता हूँ।
हम्म।
तो अ, अब मान लीजिए किसी स्टॉक में मेरे पचास हज़ार रुपये लगे हुए हैं, तो वहाँ पर जो मेरा मैक्सिमम लॉस रहेगा वो पचास हज़ार रुपये का ही रहेगा। ले
मतलब वो तो कंपनी पूरी डूब जाती है जिसके चांसेस कम है अगर फंडामेंटली बढ़िया शेयर है।
हाँ, वो मतलब एक्सट्रीम एक्सट्रीम केस में मैं आपको बता रहा हूँ कि हाँ।
बुरे से बुरा क्या हो सकता है, कंपनी पूरी डूब गई तो पचास हज़ार पूरे डूब गए, या चालीस हज़ार आपने लगाया, तीस हज़ार जो भी लगाए, तो मतलब तीन से लेके पाँच परसेंट आपके पोर्टफोलियो का नुकसान होगा अगर वो कंपनी पूरी डूब जाती है तो।
बिल्कुल बिल्कुल। वर्स्ट केस सिनेरियो मैं ले लेता हूँ कि अगर डूब भी गई तो पचास हज़ार का मैक्सिमम लॉस होगा मुझे एक कंपनी में। लेकिन जो बाकी की उन्नीस कंपनीज़ हैं, क्योंकि मैंने फंडामेंटल बेसिस पर उनको सिलेक्ट किया है, उनको बाय किया है और ऐसे टाइम पर मैं बाय करना पसंद करता हूँ जहाँ पर कि उन स्टॉक्स में आने वाले पाँच से दस साल में अच्छा हमें फ्यूचर देखने को मिले। तो अगर मान लीजिए एक कंपनी में मुझे लॉस भी हो रहा है तो बाकी की जो कंपनीज़ हैं वो वहाँ पर मुझे रिकवर करके दे देती हैं।
तो मतलब आप डाइवर्सिफाइड करके रखते हो अपने पोर्टफोलियो को, चाहे स्विंग ट्रेडिंग हो चाहे इन्वेस्टिंग हो, तो उसमें आपका जो लॉस है वो लिमिटेड हो जाता है, क्योंकि बीस पच्चीस तीस कंपनी में बांट के पैसा लगा रहे हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, अगर आपको Stock Market में बच के रहना है ना, अपना आपको बचाना है, तो आपको डाइवर्सिफिकेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान देना पड़ेगा।
हम्म।
आप अगर एक दो कंपनी में या किसी एक ही सेक्टर में सारा पैसा लगा देंगे और उसी सेक्टर में या उसी कंपनी में कोई बुरी न्यूज़ आ गई तो आपकी पूरी इन्वेस्टमेंट वहाँ पर डूब सकती है।
हम्म।
तो सबसे अच्छी स्ट्रेटजी लॉन्ग टर्म के लिए यही रहती है।
तो जैसे आपने बताया कि अभी तो आपका पोर्टफोलियो डाइवर्सिफाइड है, आपने बीस पच्चीस तीस कंपनी से पैसे लगा दिए और उसमें लॉस के चांसेस काफ़ी कम है और डूबेगा भी तो एक कंपनी में जो है नुकसान वो लिमिटेड है, ठीक है, क्योंकि उसमें फंड लिमिटेड लगा हुआ है।
बिल्कुल। बिल्कुल।
तो इनिशियल स्टेज में जो आपने किया, सबसे बड़ा लॉस इनिशियल स्टेज में आपने कितना किया
देखिए, इनिशियल स्टेज में मुझे साठ सत्तर हज़ार के आसपास का लॉस हुआ था। अभी हो सकता है कि ये साठ सत्तर हज़ार का जो लॉस है वो आपको थोड़ा सा कम दिखाई दे रहा हो, लेकिन अमाउंट वाइज आपको कम दिखाई दे रहा हो, लेकिन अगर आप मेरी टोटल इन्वेस्टमेंट देखेंगे तो टोटल इन्वेस्टमेंट ही उस टाइम पर मेरी डेढ़ लाख रुपए के आसपास थी।
अमाउंट वाइज? और वो डेढ़ लाख भी पचास, एक लाख के डेढ़ लाख बने थे।
हाँ, वो एक लाख से डेढ़ लाख बने थे और फिर उस डेढ़ लाख से मुझे साठ सत्तर हज़ार रुपये का लॉस हुआ था। तो अगर आप अमाउंट वाइज देखेंगे तो थोड़ा कम दिखाई देगा, लेकिन अगर आप परसेंटेज वाइज, हाँ, आप ये बोल सकते हैं कि आज आपके पास जितना पैसा है उसके तीन चार महीने बाद आपके पास आधा पैसा बचा हो, तो फिफ्टी परसेंट का लॉस था।
हम्म। बट वैसे देखेंगे तो पचास परसेंट पैसे आधे रह गए एक तरीके से कह सकते हैं।
तो वही मेरा इनिशियल लॉस रहा।
हम्म।
उसके बाद जैसे मैंने आपको बताया कि ट्रेडिंग मैंने थोड़ी सी कम कर दी थी और अपनी नॉलेज के ऊपर काम किया, नॉलेज गेन करी और उसके बाद पिछले अगर छः सात साल से मैं बात करूं तो मुझे लॉस बहुत कम होते हैं।
हम्म।
प्रॉफिट के कंपेयर में लॉस मेरे अभी की डेट में काफ़ी कम है।
और प्रॉफिट की अगर बात करें, जैसे आपने बताया लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट आप करते हो, तो उसमें अभी का जो आपका पोर्टफोलियो है या प्रीवियसली किसी स्टॉक ने आपको हद से हद मैक्सिमम जिसने लॉस दिया वो कितने परसेंट का लॉस दिया आपको उसने,
मुझे देखिए एक शेयर याद है, उसने एट्टी परसेंट के आसपास का मुझे लॉस दिया था।
और उसमें आपने कितना इन्वेस्टमेंट किया हुआ था?
उसमें मैंने कुछ तीस हज़ार रुपये के आसपास लगाए थे, तो वो एट्टी परसेंट मेरा लॉस हुआ था।
लगभग कह सकते हैं कि पच्चीस हज़ार रुपये का उसमें नुकसान हो गया।
नुकसान हुआ और पाँच हज़ार रुपये मेरे पास बचे थे। तो एट्टी परसेंट लॉस के साथ मैंने उसमें से एग्जिट किया और उस पाँच हज़ार को मैंने किसी अच्छी कंपनी में लगाया।
हम्म।
फिर
अच्छा, और हाईएस्ट प्रॉफिट अगर बात करें लॉन्ग टर्म इन्वेस्टिंग, जैसे आपने बताया पोर्टफोलियो बना रखा है, तो हाईएस्ट प्रॉफिट कितने परसेंट का हुआ आपको एक शेयर में?
अगर हाईएस्ट प्रॉफिट की मैं बात करूं तो अभी मेरे पोर्टफोलियो में पच्चीस से तीस शेयर्स हैं और उसमें से कुछ शेयर ऐसे हैं जो थ्री हंड्रेड परसेंट या थ्री हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा का गेन अभी दिखा रहा है। लेकिन मैंने long term investment, long term purpose से मैंने वो शेयर बाय कर रखे हैं, तो वो तीन सौ परसेंट पर भी मैं उसको सेल नहीं कर रहा हूँ।
क्योंकि देखिए अगर आपको वेल्थ क्रिएट करनी है
तीन सौ परसेंट यानी कि चार गुना हो गया ये, सौ का लिया और चार सौ पहुंच गया तो उसमें तीन सौ परसेंट गेन है।
तीन सौ परसेंट है, यानी कि मेरी जो इन्वेस्टमेंट है वो चार गुना हो चुकी है उन स्टॉक्स में।
हाँ, और तभी भी आप उसको बेच नहीं रहे हो।
नहीं, अभी मैं बेच नहीं रहा हूँ, अभी भी मैं उन स्टॉक्स को होल्ड कर रहा हूँ, क्योंकि देखिए उनको बाय करने का पर्पज़ यही था कि मैं उनको लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करूँगा।
हम्म। तो ये भाई ने जो चीज़ बताई ये एक तरीके से कह सकते हैं कि क्लियर एग्जांपल है, जो बोलते हैं ना कि इक्विटी में जो डाउन साइड है वो लिमिटेड है, वन एक्स है। अगर आपने कहीं पे एक रुपया लगाया तो मैक्सिमम एक रुपया डूब सकता है, और जाने को अगर वो स्टॉक चलने लगा तो वो डबल भी हो सकता है, ट्रिपल भी हो सकता है, पाँच दस गुना कितना भी हो सकता है, ऊपर तो कोई लिमिट नहीं है ना।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। बिल्कुल, जैसे देखिए हमने एग्जांपल लिया था कि 10 लाख के जो शेयर्स थे, हमने बीस शेयर्स खरीदे, पचास पचास हज़ार हमने एक शेयर्स में लगाया।
हम्म।
तो मान लीजिए एक कंपनी डूब भी जाती है, पचास हज़ार मेरा उसमें लॉस भी हो जाता है, लेकिन जो चार पांच शेयर्स हैं वो तीन तीन चार चार गुना हो गए हैं, यानी कि वो एक ही शेयर पिछले जो तीन चार कंपनी हैं जिनमें लॉस हो सकता है उनको सबको वो एक ही शेयर रिकवर कर रहा है।
हम्म। हम्म। और जिस स्टॉक में आपको ये तीन चार सौ परसेंट आपका प्रॉफिट चल रहा है उसमें आपने कितना इन्वेस्टमेंट किया हुआ है? हाईएस्ट अगर आप बताना चाहो जिसमें हाईएस्ट प्रॉफिट आपको हुआ हो अमाउंट वाइज, तो उसमें आपने कितना अमाउंट लगाया था एक स्टॉक में? तो भाई ये तो हुई लॉस की बात, ठीक है। प्रॉफिट की अगर बात करें हाईएस्ट स्टॉक में आपने जैसे बताया तीन सौ चार सौ परसेंट वाले भी आपके कई स्टॉक चल रहे हैं जिनमें आपका प्रॉफिट चल रहा है जो आपने बुक नहीं किया हुआ है। तो, तो भाई ये जो स्टॉक्स आपने बताए तीन सौ चार सौ परसेंट वाले, इसमें से किसी स्टॉक में बताना चाहो ये कितना अमाउंट आपने लगाया हुआ है?
देखिए मेरा जो पोर्टफोलियो है वो डाइवर्सिफाइड रहता है, तो एक शेयर में मैं बहुत ज़्यादा इन्वेस्टमेंट करना पसंद नहीं करता हूँ। लेकिन एक एग्जांपल देता हूँ, एक शेयर है मेरा जिसमें मैंने कुछ डेढ़ दो लाख रुपए के आसपास के बीच का मुझे प्रॉफिट चल रहा है। अब देखिए इसको आप इस तरीके से समझ सकते हैं कि जो मैंने इनिशियल लॉस किए थे मार्केट में चालीस हज़ार के, पचास हज़ार के, अब आप ये समझिए कि एक ही शेयर उन सारे लॉस को कवर कर रहा है।
हम्म।
तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप सही शेयर को लॉन्ग टर्म के लिए पिक करते हैं,
और जिस स्टॉक में आपका ये डेढ़ दो लाख रुपए का प्रॉफिट चल रहा है, ठीक है, तो उसमें आपने इन्वेस्टमेंट कितना किया होगा रफली?
उसमें मैंने फोर्टी थाउजेंड के आसपास का इन्वेस्टमेंट कर रखा है।
हाँ, तो लगभग तीन चार सौ परसेंट का गेन होगा, और वो भी आपके पास में शायद मल्टीपल अकाउंट्स में हो, अलग अलग करके।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो लॉन्ग टर्म का देखिए फ़ायदा यही है कि आप भले ही अमाउंट कम इन्वेस्ट कर रहे हैं, लेकिन वो आ, कितना परसेंट आगे जाकर आपको गेन दे सकता है उसकी कोई लिमिट नहीं है।
हम्म। हम्म।
लॉस की तो यहाँ पर लिमिट है, लेकिन प्रॉफिट की यहाँ पर लिमिट नहीं है, क्योंकि मैक्सिमम जो लॉस रहेगा वो कितना हो सकता है, जितनी आप इन्वेस्ट कर रहे हैं उतना लॉस रहेगा, लेकिन जो गेन रहेगा, जो प्रॉफिट रहेगा उसकी कोई लिमिट नहीं है। वो मान लीजिए पचास रुपये का शेयर हज़ार रुपये भी पहुँच सकता है, लेकिन जो पचास रुपये का शेयर है वो मैक्सिमम कितना, ज़ीरो हो जाएगा, बस पचास रुपये का ही तो लॉस रहेगा। लेकिन जब वो बढ़ने पर आएगा, कंपनी अच्छी रहेगी फंडामेंटली, तो वो हज़ार दो हज़ार रुपये के लेवल पे भी पहुंच सकता है। तो सबसे अच्छी बात यही है Stock Market की कि यहाँ पर अगर आप सही टाइम पर सही स्टॉक में इन्वेस्ट करेंगे तो आपकी इन्वेस्टमेंट कई गुना हो सकती है।
तो भाई जैसा कि आपने बताया कि आप स्विंग ट्रेडिंग और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करते हो, तो उसमें न्यूज़ का बहुत इफेक्ट पड़ता है। तो कभी ऐसा कोई इंसिडेंट आपको याद है कि किसी न्यूज़ की वजह से आपका बहुत बड़ा प्रॉफिट या बहुत बड़ा लॉस हो गया हो?
हाँ बिल्कुल, देखिए 2019 के मैं आपको बात बताता हूँ। 2019 में मैंने एक शेयर में ट्रेड लिया था और वो प्योरली न्यूज़ बेस्ड ट्रेड मैंने लिया था, क्योंकि 2019 में आपको याद होगा पोल रिजल्ट आने वाले थे। उस टाइम पर जो पोल के रिजल्ट आने वाले थे या ओपिनियन पोल्स में दिखाया जा रहा था, तो वो मान के चला जा रहा था कि मार्केट के फेवर में रिजल्ट आने वाले हैं। तो उस टाइम पर मैंने एक कंपनी का शेयर ख़रीदा और उसमें मैंने अच्छी क्वांटिटी में वो शेयर ख़रीदा था। देखिए उसमें मुझे पता था कि एक दो घंटे के लिए मुझे ट्रेड करना है और उसमें मैंने अपना स्टॉप लॉस भी सेट कर रखा था, तो थोड़ी सी ज़्यादा क्वान्टिटी में मैंने उस स्टॉक को बाय किया था। देखिए जैसे ही रिजल्ट आने स्टार्ट हुए, आपको पता है न्यूज़ पर पहले से ही पता लग जाता है कि कौन सी जो पार्टी है वो लीड कर रही है। तो जैसे जैसे मार्केट के फेवर में न्यूज़ आनी स्टार्ट हुई, उस स्टॉक में काफ़ी बढ़िया हमें गेन देखने को मिला। आप यकीन मानिए कि एक ही दिन में वो स्टॉक आपको 15 से 20 परसेंट भागता हुआ दिखाई दिया। तो उस कंपनी में मैंने पोजीशन बनाई थी और मेरे अकॉर्डिंगली वहाँ पर वो ट्रेड गया और एक ही दिन में मैंने काफ़ी अच्छा प्रॉफिट उसमें बनाया।
और उस दिन आपका कितना प्रॉफिट बना?
देखिए उस एक ही दिन में आप एक दिन भी नहीं बोलेंगे, क्योंकि डेढ़ दो घंटे के आसपास का वो मैंने ट्रेड लिया था और डेढ़ दो घंटे में मेरा कुछ फोर्टी फोर्टी फाइव थाउजेंड के आसपास का मुझे प्रॉफिट हुआ था।
हम्म। तो ये तो हो गया भाई न्यूज़ का प्रॉफिट, पर न्यूज़ हमेशा अच्छी नहीं आती, न्यूज़ बुरी भी आती है। कोई ऐसी न्यूज़ याद है जिसकी वजह से आपका बहुत मोटा नुकसान हुआ हो किसी स्टॉक में?
हाँ देखिए एक एविएशन कंपनी थी और उस कंपनी में ना बहुत सारी न्यूज़ डेली बेसिस पर आ रही थी, तो वो बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल शेयर था और उस टाइम पर मैं वॉलेटाइल शेयर्स को ट्रेड करना थोड़ा पसंद करता था, क्योंकि एक ही दिन में वो कंपनी 20 परसेंट अपर सर्किट लगाती थी और दूसरे दिन वो लोअर सर्किट में जाती थी।
हम्म।
तो उस कंपनी में मैं ट्रेड करना पसंद करता था और वो मैंने बाय कर लिया न्यूज़ बेसिस पर।
और ये कौन सी कंपनी थी, कौन से सेक्टर की कंपनी थी ये?
ये एविएशन सेक्टर की कंपनी थी।
अच्छा।
तो उस कंपनी को मैंने न्यूज़ बेसिस पर बाय किया, क्योंकि मुझे लग रहा था कि बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल ये शेयर है, तो अगर इसमें सही न्यूज़ आ गई सही टाइम पर तो मेरा काफ़ी अच्छा पैसा कुछ ही दिनों में बन सकता है।
हम्म।
तो वो कंपनी का शेयर मैंने ख़रीद लिया, लेकिन उसके बाद अगले जो चार पाँच दिन रहे वो लगातार उसमें नेगेटिव न्यूज़ आती रही।
हम्म।
अब एविएशन कंपनी आपको पता है, देखिए एकदम से कोई क्वार्टर तो उनका काफ़ी अच्छा जाता है और एकदम से ऐसी न्यूज़ आ जाती है कि वो अपने स्टाफ को सैलरी भी नहीं दे पा रही हैं।
हम्म। हम्म।
तो इसी टाइप की कुछ न्यूज़ आ गई थी कि वो कंपनी अपने स्टाफ को सैलरी भी नहीं दे पा रही, अपने एक्सपेंसेस को मीट नहीं कर पा रही।
हम्म।
तो वो कंपनी मैंने ख़रीदी तो इसलिए थी कि कुछ ही दिनों में अच्छा प्रॉफिट कमाऊँ, लेकिन बुरी न्यूज़ आने के चलते, नेगेटिव न्यूज़ आने के चलते वो लगातार उसमें लॉस होता चला गया।
लोअर सर्किट लग गए उसमें।
और उस टाइम पर देखिए मेरी सबसे बड़ी गलती ये भी रही कि मैंने उस कंपनी को सही टाइम पर एग्जिट भी नहीं किया, क्योंकि मुझे लगता था कि बहुत ज़्यादा वॉलेटाइल है, चलो ठीक है बीस परसेंट तीस परसेंट डाउन भी चला गया तो दो चार दिन में ये इसको रिकवर कर जाएगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन देखिए उसने रिकवर नहीं किया, लगातार नेगेटिव न्यूज़ आती रही और फिर लास्ट में मैंने उसको सेवेंटी सेवेंटी फाइव परसेंट के लॉस पर उसमें से मैं एग्जिट हुआ।
हम्म। और उसमें आपने इन्वेस्टमेंट कितनी की होगी स्टॉक में?
उसमें मेरी बहुत ज़्यादा तो इन्वेस्टमेंट नहीं थी, पच्चीस हज़ार के आसपास की इन्वेस्टमेंट थी, तो उसमें मेरा कुछ बीस हज़ार के आसपास का लॉस हुआ था।
हम्म।
तो ये देख सकते हैं आपकी रिस्क मैनेजमेंट की ये पावर है कि उसमें अगर बड़ा पैसा लगा होता तो बड़ा नुकसान हो सकता था, बांट के स्टॉक्स में पैसा लगाया तो एक कंपनी पूरी भी डूब गई तो ज़्यादा नुकसान नहीं हो रहा उसमें।
बिल्कुल बिल्कुल। डाइवर्सिफिकेशन इसीलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है क्योंकि अब मान लीजिए ऐसा नहीं है कि हर ट्रेड आपके अकॉर्डिंगली जाएगी मार्केट में। अब मान लीजिए आप 20 कंपनी खरीद रहे हैं या 10 कंपनी खरीद रहे हैं तो ऐसा नहीं है कि 10 की 10 कंपनी आपके खरीदते ही सीधा ऊपर जाएंगी। क्योंकि देखिए हमें ऐसा तो नहीं है कि कोई वरदान मिला हुआ है कि जो शेयर हम खरीदेंगे वो सीधा ऊपर ही जाएगा। तो अपने आप को ये थोड़ा सा समझाने की ज़रूरत रहती है कि हमारा जो डिसीजन है वो गलत भी हो सकता है, इसीलिए डाइवर्सिफिकेशन हमेशा करनी चाहिए कि मान लीजिए किसी ट्रेड में हमारा डिसीजन गलत भी हो गया तो मैक्सिमम जो हमारा लॉस रहेगा वो एक लिमिटेड रहेगा। तो इस तरीके से डाइवर्सिफिकेशन अगर आप करके चलेंगे मार्केट में तो आप अपने आप को मार्केट के लॉस से बचा सकते हैं।
में क्या है कि ऐसा भी होता है कई बार कि दो तीन साल जो मार्केट है वो चला ही नहीं, या तो मार्केट फ्लैट खड़ा है या फिर मार्केट नीचे चल रहा है। तो अगर मार्केट परफॉर्म करेगा तभी पोर्टफोलियो परफॉर्म करेगा। तो अगर मान लो आपका पोर्टफोलियो नेगेटिव चल रहा है साल, दो साल, तीन साल के लिए, तो तब आपको मार्केट में टिके रहने के लिए मोटिवेशन कहाँ से मिलता है?
देखिए अभी मैं एग्जांपल आपको देता हूँ, 2022 में मार्केट बहुत ज़्यादा कोई अच्छा परफॉर्म नहीं किया, फ्लैट आप बोल सकते हैं कि मार्केट रहा 2022 में। अब देखिए ये जो चीज़ रहती है, जो नया इन्वेस्टर है ये चीज़ नए इन्वेस्टर को थोड़ा सा परेशान कर सकती है, लेकिन क्योंकि हमें काफ़ी टाइम हो गया मार्केट में काम करते हुए और ऐसे फेज़ हमने मार्केट में कई बार देखे हुए हैं और हमें ये पता है कि ये जो फेज़ है इसके बाद जो बुल रन आएगा उसमें जो प्रॉफिट बनेगा वो एक अच्छा खासा प्रॉफिट आपका बन सकता है, क्योंकि हमने पास्ट में भी प्रॉफिट बनाया है। तो इस तरीके जो फेज़ रहते हैं इनमें मैं बहुत ज़्यादा परेशान नहीं होता हूँ, क्योंकि मुझे पता है कि पीछे भी हमने पैसा बनाया है और आगे भी मार्केट बना कर देगी, तो बहुत ज़्यादा मैं इस चीज़ की टेंशन नहीं लेता हूँ। लेकिन जो नए इन्वेस्टर आ रहे हैं वो हो सकता है कि इस चीज़ से बहुत ज़्यादा परेशान हो जाते हों, क्योंकि देखिए अभी मान लीजिए उन्होंने 2022 में ही मार्केट में एंटर किया हो और 2022 में उनकी एंट्री के बाद ही मार्केट परफॉर्म करना बंद कर दे, तो वो सोचेंगे कि बहुत बड़ी-बड़ी बातें हम सुनते थे लेकिन मार्केट में तो एक्चुअल में पैसा बनता ही नहीं है। तो देखिए ऐसा नहीं है कि मार्केट में पैसा नहीं बनता, और इसी तरीके से मार्केट भी काम करती है। जब लगातार मार्केट भागती है, जैसे आपको पता है 2020 में 21 में काफ़ी बढ़िया बुल रन हमें मार्केट में देखने को मिला था, तो 2022 का जो पीरियड था वो आप बोल सकते हैं कि मार्केट का रेस्टिंग पीरियड था।
मार्केट थक गई एक तरीके से, रेस्ट कर रही है खड़ी होकर एक जगह पे,
हाँ, एक तरीके से मार्केट रेस्ट कर रही है, क्योंकि दोबारा लंबी दौड़ लगाने के लिए कहीं ना कहीं मार्केट को भी रेस्ट करना पड़ता है। और जब वो रेस्ट करती है, थोड़ा सा आपको फ्लैट मार्केट देखने को मिलती है, तो आप ये मान के चलिए कि जो इसके बाद जो मार्केट भागेगी उसके बाद वहाँ से काफ़ी बढ़िया प्रॉफिट आपको देखने को मिलेगा। तो जब भी इस तरीके की मार्केट देखने को मिलती है तो मैं तो ये कोशिश करता हूँ कि कुछ ऐसे शेयर्स अपने पोर्टफोलियो में ऐड करूँ जो क्वालिटी में काफ़ी अच्छे हैं और वहाँ पर आपको प्राइस में थोड़ा सा एक रीज़नेबल प्राइस पर मैं उसको ऐड कर सकूँ।
ताकि जो अगला बुल रन आएगा उसमें बड़ा प्रॉफिट मिले।
बिल्कुल बिल्कुल, जो अगला बुल रन आएगा उसका हम फ़ायदा उठा सकें। तो देखिए जब भी आपको बुल रन का फ़ायदा उठाना है तो ऐसा नहीं है कि जब मार्केट भाग रही है उस टाइम पर आपको उसकी तैयारी करनी होती है, आपको बुल रन से पहले ही उसकी तैयारी करनी होती है।
हम्म।
ऐसे स्टॉक्स पर नज़र रखनी होती है जो क्वालिटी में अच्छी हैं लेकिन सही प्राइस पर आपको देखने को मिल रही हैं। और देखिए फ्लैट मार्केट है तो भी बढ़िया है, लेकिन जब मार्केट अगर गिरती है तो उस टाइम पर तो मैं और भी ज़्यादा खुश हो जाता हूँ, क्योंकि ऐसी ऐसी कंपनीज हमें काफ़ी सस्ते लेवल पर देखने को मिलती हैं जो कि वहाँ से डबल प्राइस डिज़र्व करती हैं। तो ऐसे कंपनी अगर आपको आधे प्राइस पर देखने को मिल रही हैं तो वहाँ से एक मोटिवेशन मिलता है कि कहीं ना कहीं अच्छी कंपनियाँ हमें कम प्राइस पर देखने को मिल रही हैं, तो उन शेयर्स को मैं अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने की कोशिश करता हूँ। तो ऐसा नहीं है, देखिए अगर मार्केट परफॉर्म नहीं कर रही है तो हम डीमोटिवेट हो जाएँ और हम ये सोचें कि मार्केट तो बेकार है, यहाँ पर तो पैसा बनता ही नहीं है, बल्कि इसको एक अपॉर्चुनिटी की तरह देखनी चाहिए कि जो अच्छी कंपनी है वो आपको बढ़िया प्राइस पर देखने को मिल रही है और उन कंपनीज़ को आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं। तो यही सबसे बड़ा मोटिवेशन रहता है कि अच्छी कंपनी आपको सही प्राइस पर देखने को मिल जाती हैं।
तो भाई जैसा कि आपने बताया कि आप लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर हो, तो अगले पाँच दस साल का आपको मार्केट का जो व्यू है कैसा लगता है, मार्केट को कहाँ देखते हो अगले पाँच दस साल में?
देखिए पाँच दस साल का जो पीरियड है वो काफ़ी लंबा पीरियड होता है और आपको पता है, आप हिस्ट्री उठाकर देख लीजिए, जब भी मार्केट में आपको थोड़ी गिरावट देखने को मिलती है या थोड़ा सा मार्केट फ्लैट रहता है तो अगले पाँच से दस साल में काफ़ी बढ़िया। और देखिए मैं तो बिल्कुल बुलिश हूँ मार्केट को लेकर। निफ्टी हमें आज की डेट में जहाँ पर देखने को मिल रही है, हो सकता है कि पाँच सात साल बाद यहाँ से डबल हमें देखने को मिले। तो मेरा व्यू बिल्कुल बुलिश है मार्केट को लेकर और निफ्टी को मैं यहाँ से डबल के लेवल पर जाता हुआ देख रहा हूँ अगले पाँच से सात साल में।
तो भाई एक ना लोगों के मन में एक बड़ा सवाल रहता है इन्वेस्टमेंट शुरू करने से रिलेटेड। लोग ये सोचते हैं कि यार हम ना एक सही मौका आने पे इन्वेस्टमेंट शुरू करेंगे, उस मौके की वेट करते रहते हैं। पहली बात तो मौका जल्दी से आता नहीं है, ठीक है, सोचते हैं कि मार्केट में बहुत बड़ी गिरावट होगी तब हम लेंगे, वो जल्दी से नहीं आती, और अगर मौका आ भी जाए तो उस टाइम पे पैसे नहीं होते। तो आप क्या कहना चाहोगे, कैसे स्टार्ट करें?
देखिए अगर आप मार्केट में मौके का इंतज़ार करेंगे तो हो सकता है कि आप इंतज़ार ही करते रह जाएं। देखिए सबसे अच्छी जो स्ट्रेटजी रहती है लॉन्ग टर्म के लिए, आपको हर जो छोटी छोटी अपॉर्चुनिटी आपको मिलती है उसको आपको कैप्चर करना होता है। हाँ तो देखिए अगर आपको लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट करनी है तो छोटे छोटे आपको टारगेट सेट करने होते हैं। मान लीजिए कोई इंडाइसिस है वो पाँच परसेंट तीन चार परसेंट गिर गया तो आपको एक अमाउंट अपनी फिक्स करनी होगी कि अगर तीन परसेंट चार परसेंट यहाँ से मार्केट गिरेगी तो मुझे अपने टोटल इन्वेस्टमेंट का इतना परसेंट इन्वेस्ट करना है। क्योंकि अगर आप सारी इन्वेस्टमेंट को ये सोचकर होल्ड पे डाल देंगे कि जब मार्केट में बहुत बड़ा कोई क्रैश आएगा उस टाइम पर हम इन्वेस्ट करेंगे, एक साथ लगाएंगे, तो वो स्ट्रेटजी हो सकता है कि आपकी काम ना करें, क्योंकि जो बहुत बड़े क्रैश होते हैं वो चार पाँच साल में एक आध बार आते हैं।
एक साथ लगाएंगे, हम्म।
लेकिन मार्केट जो छोटी छोटी आपको अपॉर्चुनिटी देती है वो बार बार आपको हर छः महीने में आठ महीने में देती है। तो ये जो छोटी अपॉर्चुनिटी मिलती है इनको आपको कैप्चर करना आना चाहिए। और
और मार्केट मतलब छोटी गिरावट आई है तो छोटा छोटा पैसा लगाते रहें हर मौके पे, और एक पैसा साइड में रखें कि चलो बड़ा मौका है तो वो भी लगा लेंगे।
हाँ बिल्कुल, देखिए इसमें आपकी जो टोटल इन्वेस्टमेंट है उसका आप एक परसेंटेज फिक्स कर सकते हैं कि फिफ्टी परसेंट जो मेरा अमाउंट है वो मैं जब लगाऊंगा जब मार्केट में बड़ा क्रैश आएगा। लेकिन जो फिफ्टी परसेंट आपके पास अमाउंट है जो बैंक में पड़ा हुआ है उस पर तीन चार परसेंट साल का इंटरेस्ट मिलता है, उनको आप जो छोटे अपॉर्चुनिटी मिलती हैं उनमें आप सिप के थ्रू सिप के थ्रू इन्वेस्ट कर सकते हैं। यानी कि मंथली बेसिस पर आप एक अमाउंट फिक्स कर सकते हैं कि दस हज़ार रुपये मुझे मंथली मार्केट में इन्वेस्ट करने हैं, तो उस महीने में जब भी आपको ऐसा लगे कि मार्केट दो तीन परसेंट गिर गई है तो उस टाइम पर आप अपना इन्वेस्टमेंट स्टार्ट कर सकते हैं। तो इस तरीके से अगर आप मंथली बेसिस पर छोटे छोटे टारगेट लेकर इन्वेस्ट करेंगे तो मार्केट में जो अपॉर्चुनिटी है उसको भी आप मिस नहीं करेंगे।
और जो मार्केट में आपको बुल रन देखने को मिलता है उसको भी आप मिस नहीं करेंगे। तो इस तरीके से आपको स्ट्रेटजी बनानी होगी कि जब बड़ा क्रैश आएगा उसके लिए मेरे पास जो फंड है वो अलग है और जो छोटी अपॉर्चुनिटी मिल रही है उसके लिए मेरे पास जो अमाउंट है वो अलग है। तो उस तरीके से आप सिप के थ्रू मंथली बेसिस पर इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, जिससे आप छोटे मौक़ों का भी फ़ायदा उठा सकें और जब मार्केट में बड़ा क्रैश आएगा तो उसका भी फ़ायदा उठा पाएंगे। तो देखिए, जब आप छोटा छोटा अमाउंट मार्केट में रेगुलर बेसिस पर इन्वेस्ट करते हैं तो वहाँ पर छोटे मौके का भी आप फ़ायदा उठाते हैं और जब मार्केट में क्रैश आता है तो वहाँ पर भी आपके पास एक फ़ंड अलग एलोकेट है, तो वहाँ उस टाइम पर आप मार्केट में बड़ी क्रैश का भी फ़ायदा उठा सकते हैं। तो इस तरीके से दोनों ही पर्पज़ आपके सोल्व हो जाते हैं, छोटे मौके का भी फ़ायदा उठा रहे हैं आप और बड़े क्रैश का भी आपको फ़ायदा प्रॉपर टाइम पर मिल जाता है।
तो ये नहीं है कि पूरा हम बाहर निकल के बैठ जाएं कि बड़ा क्रैश आएगा तभी लगाएंगे और उसके चक्कर में आज के टाइम पे जो अपॉर्चुनिटी है उसको मिस कर दें, ये नहीं करना है।
बिल्कुल बिल्कुल, जो आज अपॉर्चुनिटी मिल रही है उसको तो आपको मिस नहीं करना है, क्योंकि देखिए जो अच्छे शेयर रहते हैं वो क्रैश भी होगा मार्केट अगर मान लीजिए बीस परसेंट पच्चीस परसेंट गिर भी जाते हैं तो आने वाले छः सात आठ महीने में एक साल में वो उससे ज़्यादा रिकवर कर जाते हैं। तो आपको ऐसा नहीं है कि अच्छे शेयर्स को सिर्फ इसलिए मिस कर देना है क्योंकि बड़े क्रैश का आप वेट कर रहे हैं और उसी टाइम पर खरीदेंगे जब बड़ी गिरावट देखने को मिलेगी। अच्छे शेयर अगर आपको फेयर वैल्यूएशन पर मिल रहे हैं, मार्केट भले ही अभी थोड़ी सी बढ़ चुकी है, उसको भी आप छोटी छोटी क्वांटिटी में अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हैं।
और हमारे व्यूअर्स को बता दें कि जुनैद भाई का एक यूट्यूब चैनल भी है जहाँ पे Stock Market के बारे में एजुकेशन देते हैं, तो अगर आप चाहें तो उसका लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उसको भी आप जो है सब्सक्राइब कर सकते हैं और भाई जो नॉलेज शेयर करते हैं उसका आप फ़ायदा उठा सकते हैं। तो जुनैद भाई, बहुत अच्छा लगा आपसे बात करके। I hope हमारी जो ऑडियंस है उन्होंने बहुत कुछ नया आपसे सीखा होगा।
Thank you Navjot भाई। जी, मैं स्पेशल थैंक्स आपका बोलना चाहूँगा कि आपने ये प्लेटफॉर्म दिया और मैं अपनी बात को रख पाया। और देखिए, अगर आपको कोई भी डाउट है Stock Market से रिलेटेड तो आप नवजोत भाई से इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, हम उसको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे।
और अगर आपको ये कन्वर्सेशन अच्छी लगी तो आप कमेंट में बता सकते हैं, हम इसका एक पार्ट टू भी लेके आएंगे जिसमें और ज़्यादा डिटेल में आपको जो चीज़ें हैं वो सिखाने का हम लोग यहाँ पे प्रयास करेंगे।
जी बिल्कुल, अगर आपको कुछ भी लगता है कि कुछ चीज़ें हमने मिस कर दी हैं, उसके बारे में ज़्यादा बात होनी चाहिए थी, तो उसके बारे में आप बताइए, हम कमेंट सेक्शन में आपके कमेंट्स को पढ़ेंगे और उसके बेसिस पर पार्ट टू भी बनाने की यहाँ पर कोशिश करी जाएगी।
और वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो, वीडियो को लाइक करना मत भूलना और चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए हैप्पी ट्रेडिंग और हैप्पी इन्वेस्टिंग।